Hello friends, welcome to high study. History के 1000 क्वेश्चन के वन लाइनर की सीरीज मेरे द्वारा आप लोगों के लिए स्टार्ट की गई है। इस सीरीज़ का ऑलरेडी एक पार्ट अपलोड कर दिया गया है। आज हम लोग उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए इसका सेकंड पार्ट अपलोड करेंगे और इसमें अप्रोक्स हम लोग 300 क्वेश्चन कवर कर लेंगे, सारे के सारे वन लाइनर की फॉर्म में कवर करेंगे। और जितने भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को इस सीरीज़ में करवाऊंगा सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हर एक एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। तो ये सीरीज़ आप लोग किस किस एग्जाम के लिए देख सकते हैं, तो आप लोगों का जो ssc cgl का मेंस का एग्जाम होगा, उसके बाद आप लोगों का mts का एग्जाम होगा, सीएचएसएल का एग्जाम होगा, देन जो आईबी में इंटेलिजेंस ब्यूरो में सिक्योरिटी असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट आई है उसके लिए भी आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। और जो आप लोगों का FCI food corporation of India की ओर से असिस्टेंट ग्रेड 3 का मेंस का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा मार्च में, तो उसके लिए तो यह सीरीज एकदम बहुत ही अच्छी साबित होगी और आप लोग इसको अच्छी तरीके से एंजॉय करिए सीरीज को, और यहाँ से आप लोगों को अपने एग्जाम में बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। कैंडिडेट कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर आप लोग ज्योग्राफी के भी करवाएंगे क्या, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसके बाद हम लोग 1000 के वन लाइनर किसके ज्योग्राफी के करेंगे, उसके बाद हम 1000 कंप्यूटर के करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग किसके करेंगे, जो आप लोगों का करंट अफेयर है करंट अफेयर के भी, और नेक्स्ट आप लोगों की लास्ट सीरीज रहेगी 1000 की साइंस की सीरीज। ये सीरीज आप लोगों की सारी की सारी मार्च में ही मैं कंप्लीट करवा दूंगा, अब फरवरी में ही, फरवरी में ही कंप्लीट हो जाएगी आप लोगों के एग्जाम से पहले। बस आप लोग इसको कंटिन्यू रखिए। बाकी जो history के mcq की सीरीज है वो आप लोगों के लिए एकता मैम के द्वारा ली जा रही है, उसकी वीडियो को भी आप लोग थोड़ा सा शेयर करिए, लाइक करिए, बहुत अच्छा कंटेंट है, वो भी मेरे ही द्वारा कंटेंट बनाया जा रहा है, वो भी सारे रिपीटेड क्वेश्चन है। तो आज चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग जो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि हमने इस, इस पीडीएफ से अप्रोक्स 200, अप्रोक्स 200 के आसपास हमने क्वेश्चन कर लिए थे, तो वो सारे क्वेश्चन तो मैं अभी आप लोगों के लिए ऊपर कर देता हूँ। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं कि नेक्स्ट हमारा जो 209 के बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे, तो यहाँ, यहाँ तक हम लोग कर चुके थे 209 तक। जो हमारे लास्ट वीडियो में जो लास्ट क्वेश्चन किया था वो ये था, who is said to have become the chief of the Jain Sangh after the death of the Mahavira. तो ड-, महावीरा की डेथ के बाद उसके बाद जो इनका जो जैन संघ था उसके चीफ कौन बने थे, तो ये बने थे सुधर्मा। कौन थे? सुधर्मा। ये हमने लास्ट वीडियो में किया था। अब हम लोग इसके आगे नेक्स्ट करने वाले हैं, तो उससे अब, अब हम करेंगे जो आप लोगों की जो मौर्यन पीरियड था, जो मौर्य काल था, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। और मैंने आप लोगों के लिए डिवाइड कर दिया है कि पहले मौर्यन करेंगे, फिर दिल्ली सल्तनत करेंगे, फिर मुगल करेंगे। इससे आप लोगों को ईजी रहेगा वीडियो में कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन था इसमें, who among the following also had the name the Devanam Priya और प्रियदर्शी। तो ये जो दो नाम है, एक तो देवनाम प्रिय और एक नाम आता है आप लोगों का प्रियदर्शी। जो आप लोगों का प्रियदर्शी, ये कि प्रियदर्शी, तो ये किसको बोला जाता है? ये बोला जाता है अशोका को। और देवनाम प्रिय, तो देवनाम प्रिय भी किसको बोलते हैं? तो किंग अशोक को बोला जाता है। किंग अशोक के बारे में आप लोगों को 261 बीसी की वॉर याद रखनी है, कलिंगा वॉर। इसी के बाद अशोक के द्वारा जो इनके एक मोंक थे बुद्धिस्ट उपगुप्ता, कौन? उपगुप्ता के द्वारा इन्हें बुद्धिज्म को अडॉप्ट करवाया गया था।
उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों से पूछा ग्रेट स्तूपा ये कहाँ पर सिचुएटेड है, ये सांची में स्थित है। और सांची कहाँ पर है, ये आप लोगों का मध्य प्रदेश में पड़ता है। मध्य प्रदेश में ग्रेट स्तूपा जो ये अशोका के द्वारा बनवाया गया था। किसके? अशोका के द्वारा बनवाया गया था। उसके बाद मध्य प्रदेश के आप लोगों को गवर्नर याद रखने मंगू भाई पटेल। कौन? मंगू भाई पटेल यहाँ के गवर्नर है मध्य प्रदेश के। खजुराहो टेम्पल कहाँ मिलेगा आपको, तो भी मध्य प्रदेश में जाना पड़ेगा खजुराहो टेम्पल। तो इतने फैक्ट आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा the monk who influence the Ashoka to embrace the, ये मैं आप लोगों को ऊपर एक्सप्लेन कर चुका हूँ। मतलब कि जो हमारे अशोका थे उनको जो बुद्धिज्म है वो किसके द्वारा अडोप्ट करवाया गया था, तो ये नाम है इनका गुप्त, गुप्त, उपगुप्त। नाम याद रखना, उपगुप्त पूछा जाता है कि अशोक के गुरु कौन थे, तो हो जाएगा Upagupta. Megasthenes was an envoy of which of the following, तो मेगस्थनीज जो थे ये किसके एनवॉय थे, सेल्यूकस निकेटर के एनवॉय थे। कौन? मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज की बुक आप लोगों से पूछी जाती है कि इनकी बुक कौन सी है, तो Indica. Indica book is written by the Megasthenes, most important. उसके बाद नेक्स्ट आता है which is the oldest dynasty of India, तो भारत की सबसे पुरानी डायनेस्टी के बारे में पूछा तो ये कौन सी डायनेस्टी थी, मौर्य डायनेस्टी थी। और इसके जो किंग है उनका ऑर्डर याद करने की ट्रिक मैं आप लोगों के लिए बता रखी है, ए बी सी। सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य आएंगे, उसके बाद बिंदुसार आएंगे, देन आप लोगों के अशोक आएंगे। तो ये ट्रिक ऐसे चलती है रिवर्स ऑर्डर में, ए बी सी। उसके बाद जो आप लोगों की डायनेस्टी है, ये एक टॉपिक आता है, ये मैंने आप लोगों को रिवाइज करवा रखा है, इंड-, इंडिया की founder of the last king and Indian dynasty. तो मैं हम लोग यहाँ से रिवाइज कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डायनेस्टी और उनके फाउंडर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर एक डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, बिंबिसार थे, और लास्ट इसके रूलर थे नागसका। कौन? नागसका। उसके बाद शिशुनाग के कौन थे, शिशुनाग फाउंडर थे, और लास्ट जो रूलर थे इसके महानंदिन। कौन थे? महानंदिन, महानंदिन। ये कौन थे? लास्ट रूलर थे शिशुनाग डायनेस्टी के। नंद डायनेस्टी के फाउंडर पूछे जाते हैं तो महापद्मनंदा और धनानंद इसके लास्ट रूलर थे। उसके बाद मौर्य डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो चंद्रगुप्त मौर्य थे, और लास्ट रूलर इसके बृहद्रथ थे। शुंग डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो पुष्यमित्र शुंग थे, और लास्ट रूलर इसके देवभूति थे। गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर आप लोगों से पूछा जाता है तो श्रीगुप्त मोस्ट इंपोर्टेंट है, Srigupta founder is the Gupta dynasty, और लास्ट इसके रूलर कौन थे, विष्णुगुप्ता था। फिर चोला डायनेस्टी के विजयालय चोल थे। उसके बाद नेक्स्ट डायनेस्टी आती है आप लोगों की सातवाहना। तो जो सातवाहना डायनेस्टी थी इसके फाउंडर शिमुख थे, और यजना श्री साता सातकर्णी ये आप लोगों के इसके लास्ट रूलर थे। उसके बाद कुषाण डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो कुजल कडफिसस थे, मोस्ट इंपोर्टेंट है कुषाण डायनेस्टी के फाउंडर, इसके अंतम आप लोगों को याद नहीं रखने हैं। फिर पल्लव डायनेस्टी के फाउंडर आप लोगों के कौन थे, तो सिंह विष्णु इसके पल्लव डायनेस्टी के फाउंडर थे। चालुक्य के कौन थे, तो पुलकेशिन प्रथम इसके फाउंडर थे। और राष्ट्रकूटा मोस्ट इंपोर्टेंट है, राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो दंती दुर्ग। उसके बाद सलेव डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। खिलजी के जलालुद्दीन खिलजी थे। लोधी डायनेस्टी के बहलोल लोधी थे। और मु-, जो आप लोगों की मुगल डायनेस्टी थे उसके फाउंडर आप लोगों के बाबर थे। उसके बाद लास्ट रूलर आप लोगों का जो मुगल डायनेस्टी के तो बहादुर शाह द्वितीय, ये इसके लास्ट रूलर थे। तो ये सारे के सारे आप लोगों को याद रखने हैं। इनमें से आप लोग अगर ये याद नहीं रख सकते तो हर एक डायनेस्टी के फाउंडर है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है, जरूर पूछे जाते हैं किस डायनेस्टी के कौन फाउंडर थे।
उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, which rock edict of Ashoka provide the description of the horror of the Kalinga war. तो कलिंगा वार के बारे में इन, जो इन्फॉर्मेशन है ये अशोक के कौन से रॉक एडिक्ट से मिलती है? ये थर्टींथ रॉक एडिक्ट से मिलती है कलिंगा वार के बारे में। ये जो कलिंगा वार है ये किस किस ईयर में लड़ी गई थी? तो दो सौ इकसठ बीसी में लड़ी गई थी। आप लोगों से पूछा जाता है कि ये कलिंगा जगह कहाँ पड़ती है? तो कलिंगा पड़ती है आप लोगों की उड़ीसा में। कहाँ पर? उड़ीसा में पड़ती है कलिंगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा ये Buddhist council during the reign of the Ashoka. जो अशोका के टाइम पर जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो कौन से नंबर की थी? तो पाटलिपुत्र में हुई थी और ये थर्ड नंबर की थी, थर्ड नंबर की थी। अब मैं आप लोगों को सारी बुद्धिस्ट काउंसिल बता देता हूँ कि कौन कौन सी थी। सबसे पहले आप लोगों की पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कौन सी थी? आप लोगों की राजगृह में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? राजगृह में आप लोगों की फर्स्ट काउंसिल हुई थी। उसके बाद सेकंड काउंसिल कहाँ पर हुई थी? आप लोगों की वैशाली में हुई थी। कहाँ पर? सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पर हुई थी? वैशाली में हुई थी। उसके बाद जो आप लोगों की थर्ड, थर्ड वाली होती है ये आप लोगों की किसके टाइम पर होती है? अशोका के टाइम पर होती है और ये पाटलिपुत्र में होती है थर्ड वाली। उसके बाद आप लोगों की लास्ट जो फोर्थ काउंसिल होती है कहाँ पर होती है? ये होती है आप लोगों की कुंडल वन। तो ये जो कुंडल वन जगह है ये जम्मू कश्मीर में पड़ती है, यहाँ पर आप लोगों की फोर्थ काउंसिल होती है। तो पहली राजगृह में, दूसरी वैशाली में, थर्ड पाटलिपुत्र में और फोर्थ आप लोगों की कुंडल वन यानी कि जम्मू कश्मीर में हुई थी। तो इन चारों से आप लोगों की पूछी जाती है कि कौन सी कब पर हुई थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जो कौटिल्यास अर्थशास्त्र है, जो कौटिल्य के द्वारा लिखी गई अर्थशास्त्र है, तो ये किस से रिलेटेड बुक है? तो ये किस से रिलेटेड बुक है? तो ये पॉलिटिकल पॉलिटिक्स जो पॉलिसी है ना, पॉलिटिकल यानी पॉलिटिक्स से रिलेटेड है आप लोगों की कौटिल्य की जो बुक है Arthashastra. Kautilya was the prime minister of की, जो कौटिल्य किसके प्राइम मिनिस्टर थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्राइम मिनिस्टर थे। कौन? कौटिल्य। उसके बाद नेक्स्ट आता है द लास्ट मौर्य एम्परर। तो मौर्य में जो लास्ट एम्परर थे वो कौन थे? बृहद्रथ थे। कौन? बृहद्रथ। उसके बाद नेक्स्ट आता है who identified the name Sandrocottus as a Chandragupta Maurya. तो जो सैंड्रोकोट्स का जो नाम है ना, चंद्रगुप्त मौर्य का नाम एज ए सैंड्रोकोट्स किसने आइडेंटिफाई किया था? तो ये किया था विलियम जोन्स ने। किसने? William Jones. What is the name of the Megasthenes book? तो ये हम लोग ऊपर देख चुके हैं, मेगस्थनीज की बुक का नाम पूछा है कि इंडिका इनकी बुक का नाम है। Language use in the inscription of the Ashoka. तो जो अशोका के इंस्क्रिप्शन लिखे जाते थे तो उनमें से कौन सी लैंग्वेज यूज होती थी? तो प्राकृत लैंग्वेज। कौन सी? प्राकृत। उसके बाद नेक्स्ट आता है in how many category field Megasthenes. जो मेगस्थनीज जो है ना उसने इंडिया की सोसाइटी को कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया था? तो सात कैटेगरी में डिवाइड किया था। और मेगस्थनीज की बुक का नाम क्या है? ये होता है आप लोग इंडिका। क्या नाम है? इंडिका। उसके बाद नेक्स्ट आता है which dynasty did rule over the Magadha after the Nanda dynasty. तो नंद डायनेस्टी के बाद मगध पर किस डायनेस्टी ने रूल किया था? तो ये थी आप लोगों की Maurya dynasty over Magadha after the Nanda dynasty. तो कौन सी थी आप लोगों की? मौर्य डायनेस्टी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आप लोगों का, what is the name of the Megasthenes book. तो मेगस्थनीज की बुक का नाम क्या है? इंडिका। ये मैं हम लोग ऊपर देख चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है who propounded the principle of the drainage of wealth theory from India to Britain. तो ये जो आप लोग जानते ही हैं, इंडिया से जो आप लोगों का जो धन था, जो आप लोगों का वेल्थ थी, उसका ड्रेनेज हो रहा था और इंडिया से कहाँ जा रहा था सारा का सारा ब्रिटेन में। तो एक थ्योरी दी गई थी, ये थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी? तो ये थ्योरी दी गई थी दादा भाई नौरोजी के बारे में। जो जो दादा भाई नौरोजी थे, इनको आप लोग याद रखना, इनको बोलते हैं the grand old man of India. The grand old man of India किसको बोला जाता है? तो दादा भाई नौरोजी को बोला जाता है। इनके द्वारा एक, एक याद रख लेना, Bombay association, B O M Bombay association, ये किसके द्वारा फाउंड किया गया था? तो ये भी दादा भाई नौरोजी के द्वारा फाउंड किया गया था। और आप लोगों से पूछा जा सकता है कि ये कब फाउंड किया गया था, तो 1852 में बॉम्बे एसोसिएशन फाउंड किया गया था। उसके बाद ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, ये जो आप लोगों का ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है, ये भी किसके द्वारा फाउंड किया गया था? ये भी ब-, दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही फाउंड किया गया था, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। उसके बाद दादा भाई नौरोजी के बारे में और क्या क्या याद आप रखना आप लोगों को, इन्होंने जो आप लोगों का सेकेंड सेशन था, जो कांग्रेस, जो हमारे आईएनसी थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, जो 1885 में बनी थी, इसका जो से-, ये जो फर्स्ट सेशन था ये तो आप लोगों का मुंबई में हुआ था, जो सेकंड सेशन था ये कोलकाता में हुआ था, तो इसकी प्रेसिडेंसी भी दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही की गई थी। तो एक सेकंड सेशन, और बात कर लेते हैं कि आईएनसी के कितने सेशन की प्रेसिडेंसी दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई है, तो टोटल 3 सेशन की। कौन कौन से सेशन थे? एक तो 1896 का सेशन था, 1886 का सेशन था। मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ कौन कौन से सेशन थे। एक तो आप लोग 1886 का सेशन था, उसके बाद नेक्स्ट सेशन था आप लोगों का 1893 का, कौन सा? 1893 का था, और नेक्स्ट आता आप लोगों का 1906 का। तो इन तीन सेशन की जो प्रेसिडेंसी दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी, ये आप लोगों के 1892 में फर्स्ट इंडियन थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर बने थे। तो ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर बनने वाले फर्स्ट मेंबर इंडियन कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी। इतने फैक्ट याद रख लेना, East India Association, Bombay Association, the grand old man of India, ये सारे फैक्ट आप लोगों को दादा भाई नौरोजी के बारे में याद रखने हैं। पहली बार इंडिया में नेशनल इनकम को एस्टिमेट करने वाले कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। और इनके साथ एक पर्सन और नाम याद रख लेना, आर सी दत्त। कौन? आर सी दत्त, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इन्होंने भी नेशनल इनकम के बारे में बताया था। आर सी दत्त मोस्ट इंपोर्टेंट है, आर सी दत्त, फिर से बता दे रहा हूँ, आर सी दत्त। नेक्स्ट आता है हु कंस्ट्रक्टेड द सांची स्तूप, ये हम लोग देख चुके हैं, अशोका के द्वारा बनवाया गया था सांची स्तूप। उसके बाद नेक्स्ट आता है who were the first king to issue the gold coin, तो इंडिया में सबसे पहले गोल्ड कॉइन इशू करने वाले कौन थे? तो ये इंडो ग्रीक थे। कौन? इंडो ग्रीक के द्वारा ही इंडिया में सबसे पहले गोल्ड कॉइन इशू किए गए थे। मोस्ट इंपोर्टेंट पूछा जाता है गोल्ड कॉइन के बारे में। उसके बाद नेक्स्ट आता है the greatest development of the Kushan period was in the field of, तो जो कुषाण जो टाइम पीरियड था तो उनके टाइम पीरियड में सबसे ज़्यादा जो डेवलपमेंट हुआ था किस फील्ड में हुआ था? तो आर्ट की फील्ड में हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट आता है what was the capital of the Kanishka, तो जो कनिष्का की जो कैपिटल थी ये क्या थी? पुरुषपुर। कहाँ थी? मोस्ट इंपोर्टेंट है, पूछी जाती है कि जो कनिष्का की कैपिटल क्या थी? पुरुषपुर, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट आता है एक चरक नाम के जो फिजिशियन थे, जो इनका नाम चरक था, जिनके द्वारा लिखी गई थी चरक संहिता। चरक संहिता, तो ये पूछा आप लोगों को, ये जो चरक संहिता है ये मतलब चरक है, ये किसके कोर्ट में रहते थे? तो ये कनिष्का के कोर्ट में रहते थे चरक। उसके बाद नेक्स्ट आता है in the kingdom of Satavahana of ancient India as district, जो आप लोगों की सातवाहना के टाइम पर जो इंडिया एंशियंट history चलती थी तो उस समय पूछा कि डिस्ट्रिक्ट को क्या बोलते थे, तो अहर बोला जाता था सातवाहनों के टाइम पर एंशियंट इंडिया में डिस्ट्रिक्ट को।
At which place was the head headless statue of the Kanishka. तो हेडलेस स्टेचू ऑफ कनिष्का की ये जो स्टेचू है कहाँ पर फाउंड की गई? तो मथुरा में फाउंड की गई है कनिष्का की। With whose reign is Gandhara school of art associated. जो गांधार स्कूल ऑफ आर्ट्स है ये मतलब किससे रिलेटेड है? ये आप लोगों की कनिष्क से एसोसिएटेड है। उसके बाद नेक्स्ट आता है which dynasty succeed the Shunga dynasty. तो शुंग डायनेस्टी ने किस डायनेस्टी को सक्सीड किया था? तो कण्व डायनेस्टी को सक्सीड किया था। इनकी ट्रिक मैंने आप लोगों के लिए बता रखी है। इन डायनेस्टी को याद करने की ट्रिक होती है आप लोगों की हसीन माशू का साथ। कौन सी ट्रिक होती है? हसीन माशू का साथ होती है। कैसे कैसे याद रखना है? एच ए से बनता है आप लोगों का हर्यक डायनेस्टी, और हर्यक डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? बिंबिसार। कौन थे? बिंबिसार। उसके बाद एस आई से बनता है शिशुनाग डायनेस्टी, एन ए से बनता है आप लोगों की नंदा डायनेस्टी, और एम ए से बनता है आप लोगों की मौर्य डायनेस्टी, और एस एच यू से बनता है आप लोगों की शुंग डायनेस्टी, और के ए से बनता है आप लोगों की कण्व डायनेस्टी, और लास्ट में आता है आप लोगों का सातवाहन डायनेस्टी। कौन सी? सातवाहन डायनेस्टी। तो इन डायनेस्टी को आप लोग ऑर्डर में रख लीजिएगा। आप लोगों से पूछा जाता है कि हर्यक के बाद कौन आता है, नंद से पहले कौन आता है, या शुंग से पहले कौन आता है, शुंग से बाद में कौन आता है। तो इस सिंपल ट्रिक से आप लोग सारे डायनेस्टी का एक ऑर्डर याद रख पाओगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा Buddhist council during the reign of the Kanishka. जो कनिष्का के टाइम पर जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो कौन से नंबर की थी? फोर्थ नंबर की वो काउंसिल थी। और कहाँ पर हुई थी? वह कुंडलवन। और कुंडलवन जगह पर कहाँ पड़ती है आप लोगों की? कश्मीर में पड़ती है। उसके बाद नेक्स्ट है द कैपिटल ऑफ सातवाहना। तो कैपिटल ऑफ सातवाहना जो थे ना, इनकी कैपिटल पूछी तो ये थी प्रतिष्ठान। तो प्रतिष्ठान किसकी कैपिटल थी? सातवाहनों की। उसके बाद नेक्स्ट आता है the art style which combined Indian art and Greek feature. जो दोनों कंबाइंड जो होती है उस आर्ट स्टाइल को क्या बोलते हैं? गंधा गांधार आर्ट बोलते हैं। ये एक कॉम्बिनेशन होता है इंडियन आर्ट का एंड ग्रीक आर्ट का। मोस्ट इंपोर्टेंट है कौन सा? Gandhara art. The practice of military governorship was first introduce in the India by. तो किसके द्वारा जो मिलिट्री की जो गवर्नरशिप है ये इंट्रोड्यूस की गई थी इंडिया में? तो ये ग्रीक के द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट आता है which president over the Buddhist council held during the reign of Kanishka. जो कनिष्का के टाइम पर फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी कश्मीर में, उसमें के प्रेसिडेंट पूछा था। तो कौन थे आप लोग के? वसुमित्र इसके प्रेसिडेंट थे। अब मैं आप लोगों को सारी की सारी जो आप लोगों की ये बुद्धिस्ट काउंसिल हुई है इनके हेड भी रिवाइज करवा देता हूँ। हेड भी आप लोगों से पूछे जाते हैं। जो आप लोगों की फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो आप लोगों की राजगृह में हुई थी, और इसके जो प्रेसिडेंट थे कौन थे? अजात शत्रु। तो अजात शत्रु इसके प्रेसिडेंट थे और चेयरमैन कौन थे? महाकश्यप। तो महाकश्यप चेयरमैन थे पहले वाले के, और अजात शत्रु इसके हेड थे। उसके बाद जो सेकंड होती है आप लोगों की काला अशोक के टाइम पर होती है और ये वैशाली में होती है।
और इसके हेड कौन थे, चेयरमैन कौन थे, तो सब काम ही इसके चेयरमैन थे। थर्ड आप लोगों की अशोक के टाइम पर होती है, ये पाटलिपुत्र में होती है और मोगलीपुत्र मोगलीपुत्र इसके चेयरमैन होते हैं। और लास्ट आप लोगों की कनिष्का के टाइम पर होती है, कुंडलवन आप लोगों की जगह पड़ती है कश्मीर में, वहाँ पर होती है और वसी वसुमित्र इसके चेयरमैन थे। तो इतने आप लोगों को याद रखने हैं कौन सी बुद्धिस्ट काउंसिल किसके चेयरमैनशिप में हुई थी और कौन इस टाइम प्रेसिडेंट थे किसकी बुद्धिस्ट काउंसिल के। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा the capital of the the capital of the Kadamba king. तो कदम्बा किंग की कैपिटल कौन सी थी, तो बनावसी इसकी कैपिटल थी। नेक्स्ट आता है the third Sangam was held. तो थर्ड संगम कहाँ पर हुआ था, ये आप लोगों का मदुरई में हुआ था, ये आप लोगों का थर्ड संगम था। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का तोल कापियम। जो आप लोगों का तोल कापियम है किससे रिलेटेड है, ये आप लोगों का ग्रामर से रिलेटेड है तोल कापियम। तो ये आप लोगों की जो मौर्य से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हमने कर लिए हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग करेंगे अब गुप्ता पीरियड कि गुप्ता पीरियड में क्या क्या इंपॉर्टेंट है सारे के सारे मैं आप लोगों को करवाने वाला हूँ। नेक्स्ट आता है हमारा गुप्ता पीरियड। तो गुप्ता पीरियड से वन लाइनर जो जो क्वेश्चन बनते हैं तो सारे कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को ध्यान रखना, who was the first known Gupta ruler. तो जो अब हम लोग गुप्ता डायनेस्टी रिलेटेड जितने भी फैक्ट बनते सारे के सारे देखेंगे। सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए who was the founder of the Gupta dynasty. तो जो गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर थे वो कौन थे, तो श्री गुप्त। आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना श्री ये क्या नाम चंद्रगुप्त प्रथम से। चंद्रगुप्त प्रथम इसके फाउंडर नहीं थे, वो एक्चुअल फाउंडर थे। अगर एक्चुअल फाउंडर बोला जाए तो चंद्रगुप्त प्रथम हो जाएगा। बाकी अगर सिंपली फाउंडर पूछा जाए कि गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे तो सिंपली पूछा जाए तो आप लोगों का उत्तर हो जाएगा श्रीगुप्त। तो श्रीगुप्त आंसर हो जाएगा जो गुप्ता जो गुप्ता डायनेस्टी थे उसके फाउंडर थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का the silver coin of the Gupta period war was known है। तो जो चांदी का सिक्का हुआ करता था गुप्ता पीरियड के टाइम में, तो उसको क्या बोलते थे, उसको रुपए का बोलते थे। क्या बोलते थे, रुपए का बोलते थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा during the which Gupta king reign did the Chinese travel Fahien. जो आप लोगों का एक चाइनीज ट्रेवल था फायान, तो ये फाइनान फायान जो इंडिया में ट्रेवलिंग पर आया था तो किसके टाइम पर आया था, तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पर आया था फायान। मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है ये फायान है जब जब इंडिया में विजिट किया था तो उस समय किसका रोल चल रहा था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय का रोल चल रहा था। उसके बाद नेक्स्ट आता है which king of the Gupta dynasty was called as the Napoleon of India. तो नेपोलियन ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं, तो समुद्रगुप्त को बोलते हैं नेपोलियन ऑफ इंडिया। समुद्रगुप्त किसका बेटा था, तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय का बेटा था समुद्रगुप्त। किसका, समुद्रगुप्त जो था ये चंद्रगुप्त द्वितीय का बेटा था और इसी को बोलते हैं नेपोलियन ऑफ इंडिया। और इसको नेपोलियन ऑफ इंडिया किसने बोला, तो V A Smith. V A Smith. ये भी पूछा जाता है आप लोगों से कि वी ए स्मिथ के द्वारा ही इसको क्या बोला गया था, नेपोलियन ऑफ इंडिया। किसको, समुद्रगुप्त को। फिर समुद्रगुप्त के बारे में आप लोगों को क्या क्या याद रखना है कि इसे भारत का नेपोलियन बोलते हैं और ये किसकी पूजा करता था, तो ये विष्णु भगवान की। किसकी, विष्णु भगवान की पूजा करते था ये कौन, समुद्रगुप्त। इतना आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद इनको बोलते हैं कविराज। ये जो टाइटल है ना कविराज, तो कविराज का टाइटल भी किसके द्वारा अडोप्ट किया गया था, तो ये भी समुद्रगुप्त के बारे में समुद्रगुप्त ने ही अडोप्ट किया था। उसके बाद ये क्या था, एक म्यूजिशियन प्रेमी था। क्या, म्यूजिशियन लवर था। कौन, समुद्रगुप्त क्या बोलते हैं, म्यूजिशियन लवर था। ये म्यूजिशियन को लाइक करता था, मतलब प्रेमी था किसका, म्यूजिक का।
उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा जो मृच्छकटिका है, ये मृच्छकटिका ये किसके द्वारा लिखी गई? तो ये शूद्रक के द्वारा लिखी गई है मृच्छकटिका। मोस्ट इंपोर्टेंट है Mrichchhakatika. Which was the official language of the Gupta period? तो गुप्ता पीरियड की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या थी? तो संस्कृत थी। नेक्स्ट आता है हमारा आर्यभट्ट, जो आर्यभट्ट एंड वराहमित्र, तो ये दो दो भी होते क्या नाम, तो ये किसके टाइम पर बिलोंग करते? तो ये गुप्ता के टाइम पीरियड पर ही रहते थे आर्यभट्ट एंड वराहमित्र। उसके बाद नेक्स्ट आता है कुमार संभव, तो ये जो कुमार संभव है ये किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदास के द्वारा लिखी गई है कुमार संभव, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट आता है the decimal number system including the concept of zero was invented in India during the which one of the following dynasty. Zero का जो कंसेप्ट है ये पहली बार किस डायनेस्टी के टाइम पीरियड में आया था, आप लोग को ध्यान रखना है। तो गुप्ता टाइम पीरियड में ही आप लोगों का जो कंसेप्ट ऑफ द ज़ीरो एग्जिस्ट करती है ये आया था कब? गुप्ता के टाइम पर, मोस्ट इंपोर्टेंट है। शूद्रका, शूद्रका जो मृच्छकटिकम है ये क्या एक तरीके की है? ड्रामा है। क्या ये drama Mrichchhakatikam is book written by Shudraka. उसके बाद नेक्स्ट आता है समुद्रगुप्त को जो भारत नेपोलियन बोलते हैं, इंडिया का नेपोलियन, तो ये किस, किसने बोला था? तो ये भी ये स्मिथ ने बोला था। Who was the court of the poet Samudragupta? तो समुद्रगुप्त के पोएट में जो पोएट थे वो कौन रहते थे इसके कोर्ट में? तो हरिषेण रहते थे। कौन? हरिषेण। मोस्ट इंपोर्टेंट है, जरूर पूछा जाएगा आप लोगों को, जो हरिषेण थे ये किसके कोर्ट में रहते थे? ये समुद्रगुप्त के कोर्ट में रहते थे। समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय के बेटे थे, इनको कविराज भी बोलते हैं और ये म्यूजिशियन को लाइक करते थे। बाकी ये विष्णु की पूजा करते थे। इतने फैक्ट आप लोगों को समुद्रगुप्त के बारे में याद रखने हैं। उसके बाद आता है हर्षवर्धन वाज डिफीटेड बाय, तो जो हर्षवर्धन थे इनको डिफीट किया गया था किसके द्वारा? तो पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा ये डिफीट किए गए थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है who was the writer of the Harshacharita, तो हर्षचरित्र किसके द्वारा लिखी गई? तो बाणभट्टा के द्वारा लिखी गई है हर्षचरित्र। उसके बाद आता है what is the painting of Ajanta, जो अजंता की जो पेंटिंग है वो क्या डिपिक्ट करती है? तो क्या डिपिक्ट करती है? जातक कथाएं। क्या? जातक। उसके बाद नेक्स्ट आता है the subject matter of the Ajanta painting pertaining to, तो अजंता पेंटिंग का जो सब्जेक्ट है वो किससे परटेन, किससे रिलेटेड है? तो वो बुद्धिज्म से रिलेटेड है अजंता पेंटिंग का subject. The cave of rock shelter at Ellora, जो एलोरा के जो रॉक शेल्टर बने हुए हैं वो किस किस से रिलेटेड है? वो वहाँ पर आप लोगों को हिंदूज भी मिलेंगे, बुद्धिस्ट से रिलेटेड भी एंड जैनिज्म से, इन तीनों रिलीजन से रिलेटेड है आप लोगों की एलोरा की केव जो आप लोगों को महाराष्ट्र में मिलेंगे। तक्षशिला, ये जो तक्षशिला यूनिवर्सिटी है कहाँ पर पड़ती है आप लोगों की? पाकिस्तान में पड़ती है तक्षशिला यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट आता है who built the Khajuraho temple, Khajuraho temple कहाँ पर मिलेगा आप लोगों को? मध्य प्रदेश में मिलेगा। और ये किसके द्वारा बनवाया गया था? तो चंदेला के द्वारा बनवाया गया था खजुराहो टेम्पल। उसके बाद नेक्स्ट आता है who constructed the world famous Jagannath temple at Puri, तो पुरी में जो जगन्नाथ का टेम्पल है वो किसके द्वारा कंस्ट्रक्टेड किया गया था? तो अनंत वर्मन के द्वारा। किसके? अनंत वर्मन के द्वारा इसको बनवाया गया था पुरी का जगन्नाथ टेम्पल।
Jayadeva the famous author of the Gita Govinda was the court of poet. तो ये जो जयदेव थे ये किसके कोर्ट में रहते थे? ये लक्ष्मण सेन के कोर्ट में रहते थे। और इन्होंने किसके ऑथर हैं? गीत गोविंद। मोस्ट इंपोर्टेंट आप लोगों से पूछा जाता है कि जो गीत गोविंद है इसके ऑथर कौन है, तो आप लोगों का उत्तर हो जाएगा जयदेव। और ये पूछा जाएगा कि ये जयदेव है किसके कोर्ट में रहते थे, तो ये लक्ष्मण सेन के कोर्ट में रहते थे जयदेव। मोस्ट इंपोर्टेंट है। वो फाउंडेड द मठ। इंडिया में चार मठ फाउंड किए गए थे, तो ये किसके द्वारा फाउंड किए गए थे? ये किए गए थे शंकराचार्य के द्वारा, आदि शंकराचार्य जी के द्वारा फाउंड किए गए थे चार मठ। उसके बाद नेक्स्ट आता है the Lingaraj temple built during the medieval period is at. तो ये कहाँ पर लिंगराज टेम्पल? ये आप लोगों का भुवनेश्वर यानी कि उड़ीसा में पड़ता है। उसके बाद in India first to put the forward to the theory at earth revolve around the sun. तो ये जो थ्योरी है किसके द्वारा दी गई थी? आर्यभट्ट के द्वारा पहली बार ये बोला गया था कि जो हमारी जो अर्थ है ये सन के अराउंड रिवॉल्व करती है, तो ये थ्योरी भी आर्यभट्ट के द्वारा दी गई थी। उसके बाद नेक्स्ट आता है the sun temple Konark was built by the Narasimha Deva in which dynasty. तो जो नरसिंह देव थे किस डायनेस्टी को बिलोंग करते थे? यो गंग डायनेस्टी को। जो गंग डायनेस्टी थी उसको बिलोंग करते थे। गंग डायनेस्टी को कौन? नरसिंह देव प्रथम, और इन्हीं के द्वारा बनवाया गया था कोणार्क जो उड़ीसा में सन टेम्पल। उसके बाद नेक्स्ट आता है Vikramshila Mahavihara was establish by the ruler of Pala dynasty के द्वारा विक्रमशिला महाविहार को फाउंड किया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट है पाल डायनेस्टी के द्वारा विक्रमशिला विहार। उसके बाद नेक्स्ट आता है दस कुमार चरित्रम। तो दस दस कुमार चरित्रम ये एक बुक है, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? दंडिन के द्वारा लिखी गई थी दस कुमार चरित्र। उसके बाद आता है सन टेम्पल कहाँ पर है? कोणार्क वाला है, कहाँ पर? ये आप लोगों का उड़ीसा में है। नरसिंहदेव प्रथम ने बनवाया था। वो रोट द रामचरित। तो रामचरित मानस किसके द्वारा लिखी गई? कालिदास के द्वारा लिखी गई है। किस लैंग्वेज में लिखी गई? तो अवधि, अवधि लैंग्वेज में लिखी गई है आप लोगों की रामचरित मानस। उसके बाद नेक्स्ट आता है Mahabalipuram was establish by the Pallava के द्वारा महाबलीपुरम को एस्टेब्लिश किया गया था, जो तमिलनाडु में पड़ता है। The famous idol of the Gommateshwara and famous Jain temple is situated at Shravanabelagola. और ये जो श्रवण बेलगोला ये कहाँ पर है? ये आप लोगों का कर्नाटका में पड़ता है, श्रवण बेलगोला। उसके बाद नेक्स्ट आता है Ramayana the Tamil version of the great epic Ramayana was made by किसके द्वारा? तो कंबन के द्वारा इसका जो तमिल वर्जन बनाया गया था, किसका? रामायण का। उसके बाद नेक्स्ट आता है the South Indian state which was famous for its naval power. तो साउथ इंडिया का कौन सा वो रूलर थे जो नेवी के लिए फेमस थे? तो ये किस थे? ये नेवल पावर के लिए चोलाज फेमस थे। मोस्ट इंपोर्टेंट है चोलाज। उसके बाद नेक्स्ट आता है who was good player of the veena. तो वीणा बना, वीणा के गुड प्लेयर कौन थे? तो ये तो समुद्रगुप्त थे। समुद्रगुप्त के जो जो कोर्ट में कौन से रहते? तो हरिषेण। तो कौन रहते थे इनके कोर्ट में? हरिषेण रहते थे। बाकी ये किसके? विष्णु के उपासक थे, विष्णु की पूजा करते थे। और ये इनको नेपोलियन ऑफ इंडिया बोला जाता है। समुद्रगुप्त को किसने कहा था? वी ए स्मिथ ने बोला था। और इनको कविराज भी बोलते हैं। क्या? कविराज, ये भी आप लोग याद रखिएगा समुद्रगुप्त के बारे में। उसके बाद नेक्स्ट आता है the gold coin during the, जो गोल्ड कॉइन था वो रुपए का था। तो gold coin during the Gupta period is known as the रुपए का, मोस्ट इंपोर्टेंट है रुपए का।
ये जो रुपए का था आप लोगों का, ये आप लोगों का सिल्वर कॉइन था। कौन सा रुपए का आप लोगों का सिल्वर कॉइन था? ये मैंने आप लोगों को ऊपर भी बताया था, रुपए का आप लोगों का सिल्वर कॉइन था। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि गोल्ड कॉइन कौन सा था, तो ये आप लोगों का दिनार था। तो दोनों में आप लोग कंफ्यूज मत होना। अगर आप लोगों से पूछा जाए गुप्ता पीरियड में गोल्ड कॉइन को क्या बोलते थे, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा दिनार। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि आप लोगों का जो सिल्वर कॉइन था उसको क्या बोलते थे, उसको रुपए का बोलते थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, the Gupta ruler who repair the Sudarshan lake. तो सुदर्शन लेक को सेकंड टाइप किस गुप्ता रूलर ने रिपेयर किया था, तो ये कौन थे? स्कंदगुप्त। मोस्ट इंपोर्टेंट है स्कंदगुप्त। ये बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है सुदर्शन लेक वाला। Who was the author of the Allahabad pillar inscription. तो जो इलाहाबाद पिलर का इंस्क्रिप्शन है उसको किसने लिखा था, तो उसको हरिसेन ने लिखा था। किसने? हरिसेन ने। और ये किसके कोर्ट में रहते थे? ये समुद्रगुप्त के कोर्ट में रहते थे हरिसेन। समुद्रगुप्त को क्या बोलते हैं? कविराज बोलते हैं। समुद्रगुप्त को क्या बोलते हैं? नेपोलियन ऑफ इंडिया बोलते हैं। समुद्रगुप्त को क्या बोलते हैं? लिच्छवी दोहित्र। तो लिच्छवी दोहित्र यानी लिच्छवियों की जो पुत्री होती है उसका भी पुत्र बोलते हैं। लिच्छवी दोहित्र किसको बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं समुद्रगुप्त को ही। और इनको क्या बोलते हैं? म्यूजिशियन लवर भी बोलते हैं। इतने फैक्ट आप लोग समुद्रगुप्त के बारे में याद रख लेना। गुप्ता पीरियड में सबसे इंपॉर्टेंट रूलर आते हैं Samudragupta. Who was the title of the Kaviraj. देखो आ चुका आप लोगों का कविराज किसको बोलते हैं? समुद्रगुप्त को बोलते हैं कविराज। उसके बाद आप लोगों की स्टार्ट हो जाती है सल्तनत पीरियड। अब मैं आप लोगों को थोड़े से फैक्ट और बता देता हूँ गुप्ता पीरियड के। तो गुप्ता पीरियड में जो आप लोगों के पहले किंग थे वो आप लोगों के कौन थे? श्रीगुप्त थे। श्रीगुप्त के बेटे थे आप लोगों के चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त बेटे के बेटे थे समुद्रगुप्त। तो समुद्रगुप्त के बाद आता है आप लोगों का चंद्रगुप्त द्वितीय। कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय। और चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पर ही कौन आता है? फाह्यान आते हैं। ये आप लोग ऊपर देख चुके हैं। फाह्यान किसके टाइम पर आते हैं? चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पर आते हैं। फिर उसके बाद आप लोगों को ध्यान रखना है, एक आता है आप लोगों का कालिदास। ये जो कालिदास थे ये भी किस, ये भी गुप्ता पीरियड के टाइम पर ही रहते थे। कालिदास रहते थे चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पर। किसके? चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पर ही कालिदास रहते थे। उसके बाद जो आप लोगों का एक क्वेश्चन आता है, जो आप लोगों की एक प्रथा हुआ करती थी जिसको बोलते थे, कौन सी प्रथा? वो आप लोगों की थी सती प्रथा। कौन सी? ये जो सती प्रथा था इसका जो मतलब एक थोड़ा सा प्रूफ सबसे पहले किस टाइम पर मिला था, तो वो आप लोगों को बता देता हूँ। जो इसका जो सबसे पहला जो मिलता है वो, वो मिलता है आप लोगों का 510 में। कब? 510 में। इस समय कौन रूल कर रहे थे? चंद्रगुप्त रूल कर, मतलब ये गुप्ता डायनेस्टी रूल कर रही थी 510 के टाइम पर। और जो एक इंस्क्रिप्शन था एरण, कौन सा? एरण अभिलेख। आप लोगों को याद रखना है एरण अभिलेख। ये जो एरण अभिलेख था इसी में पहली बार मेंशन मिलता है किसका? सती प्रथा का। और ये 510 में। और ये अभिलेख किसके द्वारा लिखा गया था? तो भानुगुप्त। किसके द्वारा? भानुगुप्त ने लिखा था ये, ये अभिलेख, और 510 में लिखा था। और इसी में पहली बार सती प्रथा का मेंशन है। ये आप लोगों से पूछा जाता है कि सती प्रथा का जो मेंशन है वो सबसे पहले किसके टाइम पीरियड पर मिलता है, तो आप लोगों को बता दिया मैंने किसके टाइम पीरियड पर मिलता है। ये मिलता है आप लोगों का गुप्ता पीरियड में। किसमें? गुप्ता पीरियड में। तो इतने ही फैक्ट आप लोगों को याद रखने। एक दो फैक्ट और आप लोग याद रख सकते हैं कि जो आप लोगों का जो गुप्ता का टाइम पीरियड था इसको क्या बोलते हैं? गोल्डन टाइम पीरियड बोलते हैं। बस ये याद रख सकते हो, गोल्डन टाइम पीरियड किसको बोलते हैं, तो ये भी आप लोगों का आंसर हो जाएगा गुप्ता का टाइम पीरियड। तो इतने फैक्ट आप लोग गुप्ता, बाकी इनकी जो लैंग्वेज संस्कृत थी, और एक दो फैक्ट और क्या हो सकता है आप लोगों को संस्कृत लैंग्वेज थी। तो इतने फैक्ट बहुत है, अगर आप लोग इतने याद रख लोगे तो गुप्ता पीरियड से आप लोगों के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। उसके बाद हम लोग करेंगे सल्तनत पीरियड। तो जितने भी सल्तनत पीरियड से कोई इंपॉर्टेंट वन लाइनर बनते हैं सारे के सारे कवर करेंगे। अगर आप लोग इतने क्वेश्चन कर लेते हैं तो दिल्ली सल्तनत से एटलीस्ट आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग करेक्ट कर पाएंगे, बहुत ही शॉर्ट में करेंगे और सारे क्वेश्चन कवर करवा दूंगा। तो चलिए दिल्ली सल्तनत को स्टार्ट कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले आप लोगों को हर एक डायनेस्टी के बारे में पता होना चाहिए कि दिल्ली सल्तनत पर टोटल कितनी डायनेस्टी ने रूल किया, ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो एक दो तीन चार पाँच, तो टोटल कितनी डायनेस्टी ने दिल्ली सल्तनत पर रूल किया है, ये आप लोगों की पांच डायनेस्टी थी। आप लोगों से पूछा जा सकता है कि फर्स्ट डायनेस्टी कौन थी, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा स्लेव डायनेस्टी। आप लोगों से पूछा जाए कि फाइनल अंतिम जो लास्ट डायनेस्टी थी तो वो कौन थी, आप लोगों की लोधी डायनेस्टी थी। सारे डायनेस्टी के आप लोगों को फाउंडर याद रखने हैं, कैपिटल भी याद रखनी है कि किस डायनेस्टी ने किस कैपिटल से रूल किया है, और आप लोगों को ये भी याद रखना है कि लास्ट कौन थे। तो इतने फैक्ट आप लोग याद रखेंगे। और हम इनका जो टाइम पीरियड है ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि इनको एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सेट करिए, तो आप लोगों को इनके टाइम पीरियड भी याद होने चाहिए। बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे स्लेव डायनेस्टी आती है, फिर उसके बाद बारह सौ नब्बे से तेरह बीस कौन सी खिलजी, देन आप लोगों की तुगलक डायनेस्टी तेरह सौ इक्कीस से लेकर के चौदह सौ तेरह तक तुगलक आती है, और चौदह सौ चौदह से लेकर के चौदह सौ पचास तक आप लोगों की सैयद डायनेस्टी आती है जिसके फाउंडर खिजर खान थे। और लास्ट डायनेस्टी आती है आप लोग की लोधी डायनेस्टी। तो आप लोग को ऑर्डर भी याद रखना है और ये भी याद रखना है कि किस डायनेस्टी ने सबसे लंबे टाइम तक रूल किया है, तो आप लोगों का उत्तर हो जाएगा तुगलक डायनेस्टी। किसने? तुगलक डायनेस्टी ने सबसे ज़्यादा लंबे टाइम तक रूल किया है। तो इतने फैक्ट मैंने आप लोगों को यहीं पर बता दिए हैं, सबके टाइम पीरियड भी बता दिए हैं। उसके बाद एक चीज़ और लगा दी मैंने आप लोगों के लिए कि रूलर भी याद रख सकते हो किस किस के। देखो इसके तो रूलर मैंने आप लोगों को बता रखे हैं, इसकी ट्रिक होती है बी एस ई। सबसे पहला आता है आप लोगों का कौन सा, बहलोल लोधी, फिर सिकंदर लोधी, फिर इब्राहिम लोधी। तो इसके तो तीन ही याद रखने हैं। उसके बाद इससे आते हैं आप लोगों की सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी के आप लोगों को पहले याद रखने कौन थे, खिजर खान थे, और अंतिम याद रखने अलाउद्दीन शाह। ये पूछा जा सकता है कि खिजर डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन थे, तो आप लोगों का आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन शाह। फिर मोस्ट इंपोर्टेंट जिसने सबसे लंबे टाइम तक रूल किया तो आप लोगों की बनती तुगलक डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी के फाउंडर आप लोगों से पूछे जाते गयासुद्दीन तुगलक थे। ये भी आप लोग याद रख सकते हो जी एम एफ करके, G M F, Ghiyasuddin Tughlaq, Mohammad bin Tughlaq और फिरोज तुगलक। ये तीन तो मेन है क्योंकि इन्हीं तीन के जो मेन मेन वर्क है वो आप लोग को याद रखने हैं, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज तुगलक। उसके बाद इतने नहीं पूछे जाते हैं। फिर आप लोग का नसरुद्दीन पूछा जाता है क्योंकि इसी के टाइम पर तैमूर का अटैक होता है। ये पूछा जाता है कि तैमूर के अटैक के टाइम किसका रूल चल रहा है, तो कौन थे, नसरुद्दीन थे। उसके बाद जो खिलजी डायनेस्टी में चार है, चारों के नाम आप लोगों को याद रखने। सबसे पहले जलालुद्दीन खिलजी, फिर अलाउद्दीन खिलजी, फिर आप लोगों का आता है कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, ये आप लोगों का अलाउद्दीन खिलजी का बेटा था। फिर उसके बाद नसरुद्दीन खुसरो शाह, खुसरो शाह, ये आप लोगों का फोर्थ रूलर था। और जो सबसे ज़्यादा रूलर थे ये कौन थी आप लोगों की जो फर्स्ट डायनेस्टी थी, स्लेव डायनेस्टी, कुतुबुद्दीन ऐबक हो गया, फिर आराम शाह हो गया। आप लोगों से ये भी पूछा जा सकता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद किसने रूल किया था, तो आराम शाह ने किया था। आराम शाह के बाद इल्तुतमिश आता है, इल्तुतमिश के बाद रुकनुद्दीन फिरोज आता है, रुकनुद्दीन फिरोज के बाद रजिया सुल्तान आती है। ये भी याद रखना है, ये पाँच या, इनके ऑर्डर याद रखने हैं, फर्स्ट से लेकर के पाँच तक। फिर रजिया सुल्तान के बाद आप लोग को डायरेक्टली याद रखना बलबन वाला, जो गयासुद्दीन बलबन के नाम से बैठा था, तो बलबन याद रखना है। और लास्ट आप लोगों को याद रखना है ये आप लोगों का महमूदा कैकाबाद, ये आप लोगों का लास्ट रूलर था स्लेव डायनेस्टी का। और बलबन आप लोगों को याद रखना, बलबन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बलबन के बारे में ये भी पूछा जाता है कि बलबन कब रूलर बना था, तो बारह सौ छियासठ में बलबन रूल करता है कौन, दिल्ली सल्तनत में स्लेव डायनेस्टी से। तो ये फैक्ट आप लोग याद रख लेना, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग लेकर ही रखिए ताकि आप लोगों को इनके जो रूलर हैं वो याद हो जाए कि कौन से रूलर किस डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। तो चलिए अब लोग एक एक करके क्वेश्चन देख लेते हैं। Where did the traveller Ibn Battuta, तो जो इब्ने बतूता था ये अफ्रीकन कंट्री मोरक्को मोरक्को से बिलोंग करता था इब्ने बतूता। और ये किस टाइम पर, ये तेरह सौ तैंतीस में आया था। और इस समय कौन रूल कर रहा था, तो कौन रूल कर रहा था, तो आप लोगों की कौन सी डायनेस्टी रूल कर रही थी, Tughlaq dynasty. Tughlaq dynasty rule कर रही थी कौन सी, तेरह सौ तैंतीस में। ये भी याद रख सकते हैं मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर पे कौन आया था आप लोगों का, इब्ने बतूता आया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का Muhammad bin Tughlaq was the proficient of, तो ये किसमें प्रोफिशेंट थे, ये आप लोग कैलीग्राफी में प्रोफिशेंट थे मोहम्मद बिन तुगलक। उसके बाद नेक्स्ट पूछा आप लोगों से द खिलजी सुल्तान, जो दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे जो क्या थे, एक टर्क थे, क्या थे, टर्क यानी टर्किश थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है the largest standing army of the Delhi Sultanate directly paid by the state was created by, तो सबसे बड़ी आर्मी किसके द्वारा क्रिएट की गई थी, तो ये क्रिएट की गई थी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। किसके द्वारा, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का the Qutub Minar was completed by famous ruler, किसके द्वारा कुतुब मीनार को कंप्लीट किया गया था, तो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। ये जो कुतुब मीनार है ना, इसकी जो फर्स्ट मंजिल है वो किसके द्वारा बनवाई गई थी, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसकी फर्स्ट मंजिल कंप्लीट करवा दी गई थी। उसके बाद नेक्स्ट जो इल्तुतमिश आते हैं उसके द्वारा इसकी चार मंजिल कंप्लीट करवाई जाती है, तो इल्तुतमिश इसको कंप्लीट कर देते चार मंजिल। उसके बाद जो एक आते हैं फिरोज तुगलक, फिरोज तुगलक क्या करते हैं, इसकी जो लास्ट मंजिल है फोर्थ वाली वो टूट जाती है, तो उसको फिर से एक न्यू तरीके से बनवाते हैं और एक एक्स्ट्रा मंजिल और ऐड कर देते हैं, पांचवी मंजिल। तो जो पांचवी मंजिल है वो किसके द्वारा बनवाई गई थी, फिरोज तुगलक के द्वारा बनवाई गई थी। कंप्लीट किसके द्वारा किया गया था, तो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। स्टार्ट किसके द्वारा किया गया था, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था, वो बख्तियार काकी की याद में। ये भी पूछा जाता है किसकी मेमोरी में, बख्तियार काकी। बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार का निर्माण जो है कंस्ट्रक्शन है स्टार्ट करवाया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा दिल्ली में। इतने फैक्ट आप लोग याद रखिएगा कुतुब, कुतुब मीनार के बारे में।
उसके बाद नेक्स्ट आता है इब्ने बतूता, मैंने बता दिया आप लोगों को मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड पर आया था। और मोहम्मद बिन तुगलक ने कब से कब तक रूल किया है? 1325 से लेकर के 1351 के बीच मोहम्मद बिन तुगलक ने रूल किया है। इसी के बीच पड़ता है 1333, जब आप लोगों का मोरक्को से आया था कौन? इब्ने बतूता। इब्ने बतूता की बुक भी आप लोगों से पूछी जा सकती है। इब्ने बतूता की बुक होती है रेहला, मोस्ट इंपोर्टेंट है। रेहला किसकी बुक है? तो ये इब्ने बतूता की बुक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है द लोधी डायनेस्टी वाज, तो लोधी डायनेस्टी किसके द्वारा फाउंड की गई थी? तो बहलोल लोधी के द्वारा फाउंड की गई थी। बहलोल लोधी के बाद सिकंदर लोधी, सिकंदर लोधी के बाद इब्राहिम लोधी, इब्राहिम लोधी को 1526 की प्रथम वॉर ऑफ पानीपत में कौन हरा देता है? बाबर हरा देता है। और वहीं से आप लोगों की जो मुगल एम्पायर है वो स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है Amir Khusro was the famous, तो अमीर खुसरो किसके टाइम पीरियड पर रहते थे? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पर रहते थे Amir Khusro. Alauddin Khilji captured the Delhi throne after securing the fabulous wealth from the Devgiri. तो देवगिरी से यहाँ पर इन्हें बहुत अच्छी वेल्थ मिली थी, किसको? अलाउद्दीन खिलजी को। अलाउद्दीन खिलजी ने कब से कब तक रूल किया? तो बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह के बीच अलाउद्दीन खिलजी ने रूल किया है। अलाउद्दीन खिलजी ने मार्केट रिफॉर्म्स किए थे, अलाई दरवाज़ा बनवाया था। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को कहाँ पर भेजा था? साउथ इंडिया को कनक्कर जीतने के लिए मलिक काफूर, अलाई दरवाज़ा। ये फैक्ट आप लोग याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। Whose Delhi Sultan is known for the introduce the market control, तो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ ये कौन से सुल्तान थे, ये अलाउद्दीन खिलजी थे। मोस्ट इंपोर्टेंट है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में क्या-क्या फैक्ट आप लोगों को याद रखने, एक तो आप लोग याद रखने ना, इनका जो ओरिजिनल नेम था, जो इनके चाइल्डहुड का नेम था वो था अली गुरशाब, तो अली गुरशाब भी याद रखिएगा। उसके बाद आप लोगों से ये पूछा जाता है कि दिल्ली सल्तनत में फर्स्ट टाइम परमानेंट आर्मी किसके द्वारा रखी गई थी, तो भी आप लोगों का आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। मार्केट कंट्रोल किसके द्वारा किया गया था, तो भी आप लोगों का आंसर अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा। कैश सैलरी, जो आर्मी थी तो उसको सैलरी देनी पड़ेगी, तो कैश सैलरी कौन देते थे, तो भी अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा। अलेक्जेंडर द्वितीय यानी अलेक्जेंडर द्वितीय सिकंदर शाहनी, दो द्वितीय सिकंदर थे, सेकंड अलेक्जेंडर की जो टाइटल था वो भी किसने लिया था, अलाउद्दीन खिलजी ने ही लिया था। अलाई दरवाजा किसके द्वारा बनवाया गया था, तब भी अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा। और सीरी फोर्ट, सीरी फोर्ट भी किसने ही बनवाया था, ये भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ही बनवाया गया था सीरी फोर्ट। जो आप लोग के हॉर्स होते हैं ना, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए, हॉर्स को आइडेंटिफाई करने के लिए उनके ऊपर मार्क या निशान लगाए जाते थे, वो भी किसने स्टार्ट किया था, अलाउद्दीन खिलजी ने ही किया था। और मलिक काफूर मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। और जो आप लोगों के जो सैनिक हुआ करते थे, जो सोल्जर हुआ करते थे, उनका एक मतलब उनकी जो फेस होता है ना, उसको नोट कर लिया जाता था मतलब पहचानने के लिए। तो इतने काम किसके द्वारा किए गए थे, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। खिलजी डायनेस्टी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रूलर आते हैं वही अलाउद्दीन खिलजी आते हैं, जो बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह के बीच में रूल करते हैं। Who was the Delhi Sultan when the threat of invasion by Mongols under Genghis Khan? तो चंगेज इल्तुतमिश के टाइम पर ही चंगेज खान जो थे ना, उनके अटैक की क्या वो थ्रेट मिलते रहते थे, किसके, मंगोलों के, at the time of Iltutmish.
नेक्स्ट आता है मलिक काफूर को किसके द्वारा भेजा गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा भेजा गया था मलिक काफूर को साउथ इंडिया में। In medieval India where did the term jital, तो जीतल क्या था? ये आप लोगों का क्वाइन था। तो जीतल क्या था? एक कॉपर का क्वाइन था। किसका? कॉपर का क्वाइन था जीतल, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं जीतल। उसके बाद नेक्स्ट आता है which sultan founded the town where now stand Agra. तो जो आगरा शहर है इसको किस सुल्तान के द्वारा फाउंड किया गया था? तो 1504 में। किसमें? 1504 में सिकंदर लोदी के द्वारा आगरा शहर को फाउंड किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है which dynasty rule over the India after the invasion of the Tomar. जो, जो तैमूर जो था ना, तैमूर का अटैक भी आप लोगों से पूछा जाता है, तो तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ था। तो आप लोगों से पूछा है तैमूर डायनेस्टी के बाद जो नेक्स्ट आती है तो उनके बाद दिल्ली डायनेस्टी पर, दिल्ली सल्तनत पर किस डायनेस्टी का रूल आता है? तो आप लोगों को हो जाता है सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी ने कब से कब तक रूल किया? तो 1414 से लेकर के चौदह सौ इक्यावन तक सैयद डायनेस्टी का रूल होता है। और इसके जो फाउंडर थे वो कौन थे? खिजर खान। ये भी आप लोगों से पूछा जाता है खिजर खान। तो खिजर खान किसके फाउंडर थे? सैयद डायनेस्टी के। तो और जो तैमूर का अटैक पूछा जाता था किस, किसने किया था? नसरुद्दीन उस समय रूल कर रहे थे। और जो टाइम था आप लोगों का तेरह सौ अट्ठानवे, मोस्ट इंपोर्टेंट है तेरह सौ अट्ठानवे, इसी टाइम पर तैमूर का अटैक हुआ था। करीना के बेटे का नाम भी क्या है? तैमूर ही है। तो वो इसी वजह से कंट्रोवर्सी में रहते हैं। उन्होंने इंडिया पर अटैक किया था तैमूर ने, कब? वन थ्री नाइन एट, तेरह सौ अट्ठानवे में। Which sultan had the greatest number of the slave in his court. तो सबसे ज़्यादा स्लेव जो है ना किसके कोर्ट में रहते थे? तो फिरोज शाह तुगलक के कोर्ट में रहते थे सबसे ज़्यादा स्लेव, मोस्ट इंपोर्टेंट है। Which sultan provide the employment to the unemployment. तो जो बेरोजगार होते हैं उनको रोजगार किस सुल्तान ने दिया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने दिया गया था। किसको? रोजगार। इनको बोलते हैं दिल्ली सल्तनत का अकबर। क्या बोलते हैं? दिल्ली सल्तनत का अकबर बोलते हैं। कुतुब मीनार की जो फिफ्थ मंजिल थी उसको कंप्लीट करवाया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट आता है in the sultanate period the highest ruler authority of for land. जो लैंड के लिए जो हाईएस्ट अथॉरिटी हुआ करती थी तो उसको क्या बोलते थे? उसको बोलते थे चौधरी। क्या बोलते थे? Chaudhary. What was the first ruler of the slave dynasty. तो जो स्लेव डायनेस्टी थी तो उसके फर्स्ट रूलर आप लोगों से पूछे हैं तो ये कौन थे? गुलाम वंश के फाउंडर भी बोलते हैं, स्लेव डायनेस्टी भी बोलते हैं। एक नाम और आप लोगों से पूछते हैं ममलूक, ये भी याद रखिएगा आप लोग, ममलूक डायनेस्टी। तो ममलूक डायनेस्टी कौन सी थी? तब भी आप लोग इसके फाउंडर कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। मोस्ट इंपोर्टेंट है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कब से कब तक रूल किया है? जब दिल्ली सल्तनत स्टार्ट होती है बारह सौ छह से लेकर के बारह सौ दस तक कुतुबुद्दीन ऐबक रूल करते हैं। इनके बाद जो रूलर आते हैं वो कौन आते हैं? आराम शाह, वो इन्हीं के बेटे थे। पूछा जाता है कि आर कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद किसने रूल किया है? तो आराम शाह ने रूल किया है। ये भी पूछा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कहाँ से रूल किया है? तो कहाँ से रूल किया था? इन्होंने रूल किया था लाहौर से। कहाँ से? लाहौर से रूल किया था किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये फैक्ट आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद कुतुब मीनार जो है ना उसको स्टार्ट किया था किसने? कुतुब मीनार। ये जो कुतुब मीनार है ये भी किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी? ये भी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा स्टार्ट की गई थी। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने और क्या क्या चीज़ बनवाई थी? तो अजमेर में बनता है एक ढाई दिन का झोपड़ा। तो अढ़ाई दिन का जो झोपड़ा है ये आप लोगों का, ये अजमेर में पड़ता है। ये भी किसके द्वारा बनवाया गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही बनवाया गया था। उसके बाद आप लोगों को याद रखना है।
अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा हो गया। उसके बाद नेक्स्ट इनको बोलते हैं लाख बक्स। लाख बक्स, लाख बक्स किसको बोला जाता है? तो ये बोला जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद जो एक इनका आता है, एक इनके टाइम पीरियड पर एक इनका जो कमांडर था, सेना नायक था, बख्तियार खिलजी। जो बख्तियार खिलजी था तो इसने किसको डिस्ट्रॉय किया था? नालंदा। नालंदा यूनिवर्सिटी को किसने डिस्ट्रॉय किया था? तो बख्तियार खिलजी ने नालंदा यूनिवर्सिटी को डिस्कवर किया गया था। नालंदा यूनिवर्सिटी किसके द्वारा फाउंड की गई थी? कुमार गुप्ता के द्वारा। किसके द्वारा? कुमार गुप्ता के द्वारा फाउंड की गई थी नालंदा यूनिवर्सिटी। तो ये भी याद रखिएगा, कुमार गुप्ता ने फाउंड की थी और बख्तियार खिलजी ने उसको डिस्ट्रॉय की थी। बख्तियार खिलजी कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का कमांडर इन चीफ सेनापति था। और कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में और क्या याद रखोगे आप लोग? हाँ, इनकी जो डेथ हुई थी वो कहाँ पर हुई थी तो वो भी याद रख सकते हो, जहाँ इसकी कैपिटल थी लाहौर। और ये डेथ कैसे हुई थी, ये आप लोगों का जो पोलो खेलते हैं ना, पोलो, जो पोलो स्पोर्ट को खेलते हुए हॉर्स से ये नीचे गिर गए थे, वहीं पर इनकी डेथ हो गई थी। लाहौर में इनको दफनाया गया था। लाहौर में ही क्या इनका मकबरा जो भी होगा वो लाहौर में ही इनकी डेथ होगी। किसकी? कुतुबुद्दीन ऐबक की। तो बस इतने ही सही फैक्ट आप लोगों को कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में याद रखने हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो नेक्स्ट रूलर आते हैं वो कौन आते हैं? आराम शाह। कौन? Aram Shah. Who was the first woman ruler of the medieval India? तो पहली रूलर कौन थी? रजिया सुल्तान थी। रजिया सुल्तान कौन थी? तो रजिया सुल्तान थी। जैसे आप लोगों का कुतुबुद्दीन ऐबक जो आता है ना, उसके बाद रूलर बनते हैं आराम शाह। आराम शाह मतलब एक एलिजिबल मतलब अच्छे शासक नहीं थे, तो इनको हटा देता कौन? इल्तुतमिश। तो इसके बाद इल्तुतमिश रूल करता है 1211 से लेकर के 1211 से लेकर के 1236 तक इल्तुतमिश रूल करता है। फिर इल्तुतमिश के जो बेटे थे वो वो, वो भी मतलब इतने अच्छे रूलर नहीं थे, तो जो मेन रूलर बनती है फिर वो आप बनती है आप लोग की रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान कब से कब तक रूल करती है? 1236 से लेकर के 1240 तक रजिया सुल्तान रूल करती है। कब तक? 1236 से लेकर के 1240 तक रजिया सुल्तान रूल करती है। तो आप लोगों को टाइम पीरियड भी याद रखना है, रजिया सुल्तान भी याद रखनी है। रजिया सुल्तान के बारे में क्या क्या फैक्ट आप लोगों को याद रखने हैं सारे मैं रिवाइज करवा देता हूँ। याद रखना आप लोगों को जो इनकी जो शादी है ना, जो मैरिज है वो किसके साथ हुई थी? अल्तुनिया। अल्तुनिया, एक तो अल्तुनिया याद रखिएगा। इनकी डेथ कहाँ पर हुई थी? कैथल। कैथल में जो हरियाणा में पड़ता है, कैथल में इनकी डेथ हुई थी। अल्तुनिया में इसकी शादी हुई थी और 1236 से लेकर के 40 तक इन्होंने रूल किया था। फर्स्ट मुस्लिम रूलर थी इन इंडिया में, पहली बार कोई भी वुमेन बनी थी तो वो 1236 में। और किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की, ये भी याद रखिएगा। Muhammad bin Tughlaq shifted the capital from Delhi से कहाँ से शिफ्टेड की थी? दौलताबाद शिफ्टेड की थी। क्यों की थी? साउथ में अटैक, साउथ को मतलब प्रोटेक्ट करने के लिए, साउथ को बचाने के लिए अपनी कैपिटल शिफ्टेड की थी कहाँ? दौलताबाद में। फिर ये डिसीजन भी इनका गलत डिसीजन था। सारे चार डिसीजन लिए थे, चारों के चारों डिसीजन इन्होंने गलत हुए थे। कौन कौन से? एक तो कैपिटल शिफ्ट की थी, ये गलत हुआ था। उसके बाद इन्होंने बहुत बड़ी आर्मी बनाई थी उसको मतलब कि अटैक करने के लिए। उस आर्मी को स्टार्टिंग में ही दो मतलब नेक्स्ट एक दो साल का जो सैलरी पहले ही दे दी थी। फिर उसके बाद वहाँ पर किसी और का अटैक हो गया था तो वो डिसीजन भी इनका फेल हो गया था आर्मी वाला। थर्ड डिसीजन इन्होंने एक जो करेंसी इशू की थी, जो करेंसी इशू की थी वो भी डिसीजन इनका फेल हो गया था, करेंसी इशू वाला। फिर एक डिसीजन और लिया था इन्होंने टैक्स इंक्रीज करने का, टैक्स इंक्रीज कर दिया था तो वो भी डिसीजन फेल हुआ था, क्योंकि उस समय क्या हो गया था, सूखा ड्रोट पड़ गया था। तो चारों डिसीजन फेल हो गए थे किसके? मोहम्मद बिन तुगलक के।
उसके बाद नेक्स्ट आता है who abolish the iqta system. तो इक्ता सिस्टम को किसने अबोलिश किया था? बाबर ने अबोलिश किया था। इक्ता सिस्टम को स्टार्ट किसने किया था? इल्तुतमिश। किसने? इल्तुतमिश ने इक्ता सिस्टम को स्टार्ट किया था। चालीसा, एक चालीसा ग्रुप था 40 मेंबर्स का, वो भी किसने स्टार्ट किया था? वो भी इल्तुतमिश ने ही स्टार्ट किया था, चालीसा एंड इक्ता सिस्टम। उसके बाद आता है who was the first real king of Delhi Sultanate. तो दिल्ली सल्तनत का रियल फाउंडर किसको बोलते हैं? इल्तुतमिश को बोलते हैं। 1211 से लेकर के 1236 तक इन्होंने रूल किया है। किसने? इल्तुतमिश ने, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है who introduce the iqta system, किसने? इल्तुतमिश ने। उसके बाद नेक्स्ट आता है the famous poet Amir Khusro. ये जो अमीर खुसरो थे ये किसके टाइम पीरियड पर रहते थे? ये अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पर रहते थे। बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह के बीच अलाउद्दीन खिलजी ने रूल किया है। उसके बाद क्या बनाना है? सीरी का किला, सीरी फोर्ट अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, अलाई दरवाज़ा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, मार्केट रिफॉर्म्स अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, और जो हॉर्स के जो हॉर्स पर मतलब मार्क करते थे हॉर्स के ऊपर, वो भी किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। मलिक काफूर को साउथ इंडिया में किसके द्वारा भेजा गया? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। बाकी इतने फैक्ट याद रख सकते हो किसके? अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। अलेक्जेंडर द्वितीय किसको बोलते हैं? अलाउद्दीन खिलजी को। The city of Jaunpur was founded in the memory of Firoz Shah Tughlaq. तो फिरोज शाह तुगलक जो है ना, ये इन्होंने फाउंड की गई थी कौन? सिटी ऑफ जौनपुर जोना खां की याद में। किसकी? जोना खां, जोना खां की याद में। कौन सी? सिटी ऑफ जौनपुर। उसके बाद नेक्स्ट आता है Amir Khusro at the parrot of India was born at. तो ये कहाँ पर? पटियाली यूपी में पड़ता है। वहीं पर किसका जन्म होता? अमीर खुसरो का। और अमीर खुसरो किसके कोर्ट में रहते थे? अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पर, जिनको बोलते हैं पैरट ऑफ इंडिया, भारत का तोता। Which sultan built the fifth stories of the Qutub Minar. हम लोग पूरी की पूरी डिटेल ऊपर बता चुका हूँ आप लोग को फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। Bijapur is known as the Gol Gumbaz. Next आता है आप लोगों का the kingdom of Vijayanagar was founded by. तो जो विजयनगर फाउंडेड थी किसके द्वारा? तो हरिहर एंड बुक्का के द्वारा विजयनगर किंगडम को फाइंड किया गया था। ये भी आता है कि विजयनगर किंगडम का जो डिक्लाइन है वो किससे होता है? पंद्रह सौ पैंसठ में। किसमें? पंद्रह सौ पैंसठ में battle of Talikota, battle of Talikota से विजयनगर एम्पायर जो है ये डिक्लाइन हो गई थी। उसके बाद नेक्स्ट आता है who was called as the Akbar of the Kashmir. तो अकबर ऑफ द कश्मीर किसको बोलते हैं? तो जैनुल आबदीन को बोलते हैं अकबर ऑफ द कश्मीर। और Akbar of the Delhi Sultanate Firoz Shah Tughlaq. Who is the founder of the Bahmani kingdom. तो बहमनी किंगडम के फाउंडर कौन थे? तो अलाउद्दीन बहमनी शाह इसके फाउंडर थे। गीत गोविंद किसके कोर्ट में रहते थे? तो जयदेव के कोर्ट में रहते थे गीत गोविंद। और ये पूछा आप लोगों से, ये तो रहते थे किसके? लक्ष्मण सेन के, लक्ष्मण सेन के। और इनकी जो क्या, क्या लिखा है, ये एक पोएट है गीत गोविंद, किसके द्वारा लिखी गई है? जयदेव के द्वारा। मोस्ट इंपोर्टेंट है, गीत गोविंद किसके द्वारा लिखी गई है? जयदेव के द्वारा। कबीर वाज द डिसिप्लिन, तो कबीर किसके मतलब शिष्य थे, डिसिप्लिन थे रामानंद के। किसके? रामानंद के।
उसके बाद आता है who founded the four Math in, ये तो मैं आप लोगों के ऊपर बता चुका हूँ, Adi Shankaracharya ji. Who was the Hindu saint to save the discipline both, इनके ऐसे शिष्य थे जो हिंदू भी थे इनके फॉलोवर और मुस्लिम भी थे। तो ये कौन से सेंट थे? ये थे आप लोगों के श्री चैतन्य। कौन? श्री चैतन्य। उसके बाद नेक्स्ट आता है the shrine of Hazrat Nizamuddin Auliya is situated in, तो ये कहाँ पर सिचुएटेड है? दिल्ली में सिचुएटेड है हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह। Who was the founder of the Sufi order in India, तो जो सूफी ऑर्डर था इंडिया में किसके द्वारा फाउंड किया गया था? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा। उसके बाद आता है Amir Khusro play pioneering role in the development of किसमें, तो खड़ी बोली के जो डेवलपमेंट में इन्होंने अच्छा रोल प्ले किया अमीर खुसरो ने। अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पर रहते थे और यूपी के कौन सा पटियाली में इनका जन्म हुआ था और अलाउद्दीन खिलजी के कोर्ट में रहते थे। कौन? अमीर खुसरो। इनको भारत का तोता, पैरेट ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। कहाँ पर बोल रहे थे? पटियाली। ये कहाँ पर पड़ता है? यूपी में। Who was known as the तोते हिंदुस्तान, कौन बोलते हैं? अमीर खुसरो को बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है the Sufi saint Khwaja Moinuddin Chishti came to Rajasthan during the reign of Prithviraj Chauhan के टाइम पर ये राजस्थान में आए थे। कौन? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। इन 1210 Qutubuddin Aibak dead while playing which of the sport, ऊपर बता चुका हूँ कौन सा स्पोर्ट खेल रहे थे ये, चौगान, पोलो। उसके बाद नेक्स्ट आता है Iltutmish the real founder of the Slave dynasty belonging to which of the following tribe, तो ये क्या थे? इल्बरी तुर्क थे। तो कौन थे? इल्तुतमिश इल्बरी तुर्क थे। 1211 से लेकर के 1236 तक रूल किया था। और जो चंगेज खां का जो अटैक हुआ था ना, वो भी इल्तुतमिश के टाइम पर ही 1221 के आसपास ही चंगेज खां का अटैक भी हुआ था। Which of the following is India's first Islamic museum, तो कौन सा था? सुल्तान गरी का इन दिल्ली। तो ये पहला इस्लामिक म्यूजियम था। उसके बाद आता है who among the following Sultanate ruler built Hauz Shamsi in Delhi, तो होज शमसी इन दिल्ली में किसके द्वारा बनवाया गया? इल्तुतमिश के द्वारा बनवाया गया होज शमसी। और होज शमसी कहाँ पर है? ये आप लोगों का दिल्ली में पड़ता है। Iltutmish mainly introduce the two type of coin, मैंने आप लोगों को बताया कौन कौन सा, एक तो टका था, एक जीतल था। तो which were of them following metal, तो किस किस के थे? जो आप लोग का टका था ये आप लोग का सिल्वर का था, और जीतल था ये आप लोगों का किसका था? ये आप लोगों का कॉपर का था। तो दोनों याद रखने आप लोगों को, जीतल एंड टका मोस्ट इंपोर्टेंट है, पूछे जाते हैं। उसके बाद आप लोगों से पूछा who issue coin the seated Lakshmi, मतलब कि एक ऐसे कॉइन बनाते थे जिनके ऊपर लक्ष्मी की क्या रहती थी, आइडियल यानी मूर्ति रहती थी लक्ष्मी देवी की। तो ये कौन बनाते थे? मोहम्मद गोरी, मोस्ट इंपोर्टेंट है मोहम्मद गोरी। उसके बाद नेक्स्ट आता है who among the following Sultanate ruler was the first to issue the Arabic coin, तो अरेबिक कॉइन इंडिया में पहली बार किसके द्वारा किए गए थे? ये किए गए थे इल्तुतमिश के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट आता है who introduce the practice of the Zameen Boshi to kiss the earth and Paboos, तो ये दो दो स्टार्ट की गई थी प्रैक्टिस थी, एक ज़मीन बोसी मतलब कि आप लोग जो लेट करके ज़मीन को किस करना था अर्थ को, एंड पाबोसी kiss the feet of Sultan, यानी कि जो सुल्तान थे उनके जो पैर थे उनको चूमना था, किस करना था। As per the Iranian theory of divine right which believe that king is god represented on the earth, उन्होंने बोला था जो किंग होता है ये रिप्रेजेंट करता है गॉड को। तो ये ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? बलबन के द्वारा। मोस्ट इंपोर्टेंट है बलबन, जहीरुद्दीन बलबन, बारह सौ छियासठ में इन्होंने रूल स्टार्ट किया था। किसने? बलबन ने। मोस्ट इंपोर्टेंट है बलबन।
Who was the last effective ruler, कौन था? बलबन था। इसके बाद तो सारे रूलर बेकार ही थे, उससे पहले भी बेकार ही थे। उसके बाद आता है which of the following ruler was the first Muslim ruler to cross the Vindhyas, Satpuras and Narmada river to counter Deccan. तो ये कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी थे, जो डेक्कन को जीतने किसको भेजा था? मलिक काफूर को। At which place Qutubuddin Aibak was buried after his death, तो कहाँ पर? लाहौर में, जहाँ इनकी कैपिटल हुआ करती थी लाहौर। और दिल्ली कैपिटल कब बनी थी? तो इल्तुतमिश ने दिल्ली कैपिटल बनाई थी, ये भी याद रखना ना। पहले तो लाहौर हुआ करती थी, फिर इल्तुतमिश उसको कैपिटल को कहाँ लेकर आए थे? दिल्ली में। At first who among the following purchase Qutubuddin Aibak from slave market, तो जो कुतुबुद्दीन ऐबक को पहली बार मार्केट से किसने परचेज किया था? तो फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कुफी। तो फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कुफी के द्वारा पहली बार कुतुबुद्दीन ऐबक को मार्केट से परचेज किया गया था। किसके द्वारा? मोस्ट इंपोर्टेंट है। फिर बाद में इसको किसने परचेज किया लिया था? मोहम्मद गोरी ने। The very first post given to the Qutubuddin Aibak in the army of Ghori, तो अमीर आखुर, अमीर आखुर एक पोस्ट दी गई थी और मोहम्मद गोरी ने किसको परचेज कर लिया था? कुतुबुद्दीन ऐबक को लास्ट में। Who among the following ruler of Delhi Sultanate attain the title of the Lakh Bakhsh, किसको बोलते हैं लाख बख्श? ऊपर बता चुका हूँ आप लोगों को, कुतुबुद्दीन ऐबक को। Hasan Nizami was one of the following ruler court poet, तो ये किसके कोर्ट में रहते थे? ये कुतुबुद्दीन ऐबक के कोर्ट में रहते थे। सारी इन्फॉर्मेशन बता चुका हूँ। 1206 से लेकर के 1210 तक रूल किया था। अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया था और पोलो खेलते हुए डेथ, डेथ हो गई थी। लाहौर में क्या थी इसकी कैपिटल थी। Who among the following wrote the Tajul Masir, तो जो ताजुल मसीर किसके द्वारा लिखी गई? तो हसन निजामी के द्वारा। ये आप लोगों से पूछा जाएगा, ये जो हसन निजामी थे ये किसके कोर्ट में रहते थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक, मोस्ट इंपोर्टेंट है। Which of the following was the first mosque of India built by the Delhi Sultan, तो जो दिल्ली सल्तनत में जो पहली मॉस्क थी वो किसके दो, वो कौन सी थी? तो ये थे आप लोगों की कुव्वत उल इस्लाम। क्या थी? कुव्वत उल इस्लाम। और कि, किसने बनवाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुव्वत उस, Quwwat ul Islam. Qutub Minar was name after the किसके नाम पर है? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। ऊपर बता चुका हूँ कुतुब मीनार के बारे में सारे फैक्ट। बख्तियार काकी। Changez Khan sent a messenger in the court of which of the following ruler warning him to help Jalaluddin Maqburni. ये जो जलालुद्दीन मकबरनी था ये चंगेज़ खान मतलब उधर से ही भागा था ये आप लोगों का, तो यही पूछा था कि इसको मतलब कि अपने यहाँ शरण मत देना, इसको मत रखना। तो ये पहले ही मैसेज किसने भिजवाया था? ये चंगेज़ खान ने भिजवाया था। तो किस टाइम पर भिजवाया था? तो उस समय इंडिया में रूल कर रहे थे इल्तुतमिश। अगर ये इसको शरण देते तो चंगेज़ खान इंडिया पर इस पर इल्तुतमिश पर अटैक कर देता। तो इल्तुतमिश ने अटैक इसलिए नहीं किया क्योंकि उन्होंने इसको मना कर दिया था शेल्टर देने के लिए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चंगेज़ खान का अटैक नहीं हो पाया था इसी वजह से। उसके बाद नेक्स्ट आता है the third battle of the Tarain was fought between, तो कब लड़ी गई थी? तो ये इल्तुतमिश एंड यल्दोज के बीच लड़ी गई थी 1215 में। कब? 1215 में लड़ी गई थी third battle of the Tarain. Who was given to the title of Sultan e Azam among the following, तो किसको दिया गया था? तो इल्तुतमिश को। उसके बाद नेक्स्ट आता है which ruler of Delhi Sultanate plundered Mahakaleshwar temple of Ujjain, तो किसके द्वारा? इल्तुतमिश के द्वारा, मोस्ट इंपोर्टेंट। उसके बाद नेक्स्ट आता है इक्तेदारी, जो इक्ते वाली मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, इक्ता सिस्टम किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? इल्तुतमिश के द्वारा। एक चहलगानी जो आप लोगों का चालीसा था, तो चालीसा भी किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? ये भी इल्तुतमिश के द्वारा ही स्टार्ट किया गया था चालीसा, मोस्ट इंपोर्टेंट है चालीसा।
उसके बाद नेक्स्ट आता है which of the following ruler made the iqtadari heredity. तो इक्तेदारी को एक हेरिडेटरी किसने बना दिया था? तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इसको हेरिडेटरी बना दिया गया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है, मैंने बताया था चालीस फेथफुल नेम एज चहलगनी किसके द्वारा? इल्तुतमिश, ऊपर देख चुके इक्ता system Iltutmish. Tabaqat e Nasiri was written by which of the following writer? तो किसके द्वारा? मिहानुद्दीन सिराज के द्वारा लिखी गई थी Tabaqat e Nasiri. Who was the first introduce the pure Arabic coin? तो कौन थे? इल्तुतमिश थे। Who was the first and last women sultan to sit on the throne of Delhi? कौन थी? रजिया सुल्तान थी। 1236 से 1240 तक रूल किया था। और जो इनके जो हस्बैंड थे कौन थे? मैंने आप लोगों को बताया था अल्तुनिया। कौन? अल्तुनिया इनके हस्बैंड थे। और कैथल में इनकी डेथ हुई थी। यह फैक्ट याद रख सकते हो किसके? रजिया सुल्तान के बारे में। उसके बाद आता है who was the first sultan to introduce the post of the Nayab e Mumlikat. तो नायब ए मुमलकात ये पोस्ट किसके द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी? तो बहराम शाह के द्वारा। किसके द्वारा? बहराम शाह। उसके बाद नेक्स्ट आता है Malik Chajju revolt take place during the reign of which of the following sultan. तो जलालुद्दीन खिलजी के टाइम पर ये मलिक छज्जू का रिवोल्ट हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट आता है Haji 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 Maula revolt took place during the, तो ये किसके टाइम पर? अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट आता है सिद्दी मौसाला। तो सिद्दी मौला रिवोल्ट जो हुआ था ना, Siddi Maula, Siddi Maula revolt took place किसके टाइम पर? जलालुद्दीन खिलजी के टाइम पर बारह सौ इक्यानवे में। उसके बाद नेक्स्ट आता है who among the following sultan introduce the blood and iron policy. Most important है ब्लड एंड आयरन पॉलिसी किसने इंट्रोड्यूस की थी? बलबन ने इंट्रोड्यूस की थी। बलबन ने कब से कब से बारह सौ छियासठ से रूल स्टार्ट किया था। और मैंने आप लोगों को बताया था इन्होंने दो दो प्रैक्टिस स्टार्ट की थी। कौन कौन सी थी? एक तो नवरोज़ भी याद रख लेना, नवरोज़ भी किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, ये भी आप लोगों का क्वेश्चन आता है कि नवरोज़ किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, तब भी आप लोगों का आंसर हो जाएगा बलबन। और बलबन ने क्या स्टार्ट किया था? दो स्टार्ट की थी जो प्रथा थी, मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कौन कौन सी थी। एक तो आप लोगों की सिजदा, सिजदा और पाबोस, सिजदा और पाबोस ये भी किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी? बलबन। मोस्ट इंपोर्टेंट है सिजदा, पाबोस, नवरोज़ बारह सौ छियासठ, बलबन, ये फैक्ट आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है who came to throne of Delhi Sultan after the death of Balban के बाद कौन रूल करता है? तो कैकुबाद। कौन? कैकुबाद। उसके बाद नेक्स्ट आता है who among the following ruler of Delhi Sultan introduce the rule that not to show any emotion in the court. तो आप लोगों को कोर्ट में कोई भी इमोशन नहीं दिखाने, तो ये मतलब बहुत ही हराश रूलर था, बहुत ही हार्ड रूलर था। कौन? बलबन, बहुत ही वैसा रूलर था, ये आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है who was the ruler of the Gujarat when the Alauddin Khilji, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, जब अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात पर अटैक किया था और अलाई दरवाज़ा बनवाया था, तो आप लोग याद रखना उस समय गुजरात पर किसका रूल चल रहा था? तो कर्णदेव, जो बाघेला डायनेस्टी थे, कर्णदेव मोस्ट इंपोर्टेंट है Karnadev. Alauddin Khilji purchase a slave name Malik Kafur, तो ये मलिक काफूर एक स्लेव था, इसको अलाउद्दीन खिलजी ने परचेज किया था। From which of the following place, तो कहाँ से? सूरत से। जब ये गुजरात अटैक पे गया था तभी इन्होंने वहाँ से एक परचेज किया था मलिक काफूर। फिर बाद में इसको भेजता है कहाँ पर? के साउथ अफ्रीका में, साउथ इंडिया में अटैक करने के लिए। Who among the following was called as the Hazar Dinari, तो हज़ार दिनार में खरीदा था, तो इसीलिए इसको बोलते हैं हज़ार दिनारी। किसको? मलिक काफूर को। किसने खरीदा था? अलाउद्दीन खिलजी ने खरीदा था। कहाँ से खरीदा था? गुजरात एक्सपीडिशन यानी सूरत में से।
उसके बाद आता who among the ruler of the Ranthambore, तो रणथंबोर का रूलर कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी के जब अटैक किया था तो हमीर देव, मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ का रूलर कौन था? हमीर देव, राजस्थान पर। उसके बाद नेक्स्ट आता है when did the Alauddin Khilji attack Chittor, तो चित्तौड़ पर कब अटैक किया था? तो 1303 में किया था चित्तौड़ पर। और वो तो आप लोगों ने मूवी देखी होगी, शाहिद, शाहिद, शाहिद कौन, शाहिद कपूर वाली। अलाउद्दीन खिलजी और south expedition were led by whom among the following, तो किसके द्वारा लीड किया गया था? तो मलिक काफूर के द्वारा। Who among the following was the ruler of the Kakatiya dynasty when Malik Kafur attack Warangal, तो उस समय वहाँ का रूलर कौन था? ये था हमारा प्रतापुर, प्रतापरुद्र द्वितीय। What was the Sarai Adil, तो जो सरारे आदिल होता है was setup by near by the royal palace Budaun gate by the Alauddin Khilji. ये क्या था? सराय अदल क्या था? ये मार्केट ऑफ क्लोथ्स, ये कपड़ों की मार्केट थी Sarai Adil. What amount of grain was allowed to be store by the cultivator during the reign of the Alauddin Khilji, तो कितना स्टोर कर सकते थे? 40 के जी। उसके बाद नेक्स्ट आता है which of the following officially was appointed to keep the strict vigil in the market on cheating and under weighting. अगर मतलब कम, कम वेट तोल रहा है, चीटिंग कर रहा है, तो उसको वो क्या थे, उसको बोलते थे शहनाए मंडी। क्या? शहनाए मंडी। When Alauddin Khilji made Siri his capital and built a fort over there, तो कब? To avoid the attack for the मंगोलों को अटैक से बना, बचाने के लिए ही तो किसने सीरी का फोर्ट बनाया था। Which of the following tax was initially military tax by later become the religious tax to be levy from one non Muslim, तो जो नॉन मुस्लिम से जो टैक्स लिया जाता था वो क्या था? वो जजिया टैक्स था, जो पेड बाय नॉन मुस्लिम। खम्स, ये खम्स था, ये भी एक तरीके का टैक्स था, to be given to sultan how much, तो ये कितना होता था? ये 20% था। तो ये खम्स भी किसके टाइम पर था? तो ये भी इसी के टाइम पर था, अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर। What was दीवाने रियासत, ये जो दीवाने रियासत थी ये क्या थी? Office of minister of trade and commerce, तो ये था दीवाने रियासत। पूछी जाती है दीवाने रियासत भी पूछी जाती है, दीवाने अर्ज भी पूछा जाता है, तो ये मिलिट्री डिपार्टमेंट था। कौन? दीवाने अर्ज, मोस्ट इंपोर्टेंट है दीवाने अर्ज, याद रखिएगा। और दीवाने ख्वाजा, ये तो आप लोग याद भी नहीं रखो चलेगा, दीवाने ख्वाजा। उसके बाद याद रखना दीवाने मुस्तकराज, ये पूछा जाता है दीवाने मुस्तकराज किसने स्टार्ट किया था? तो ये स्टार्ट किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। पूछा जाता है दीवाने मुस्तकराज, याद रखिएगा मोस्ट इंपोर्टेंट है Diwan Mustakhraj department to look after the realise land revenue, तो लैंड रिवेन्यू को देखने के लिए दीवाने मुस्तकराज बाई अलाउद्दीन खिलजी। वो among the following is called the Tote Hind, किसको बोलते हैं? अमीर खुसरो को बोलते हैं तोते हिंद। हिंद होज खास, तो होज खास किसके द्वारा बनवाया गया था? तो ये भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। अलाई दरवाजा, ये भी अलाउद्दीन खिलजी। सिरी फोर्ट, ये भी किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी। अलाई दरवाजे, अलाई दरवाजा। उसके बाद आता है Tarikh Firoz Shahi was written by whom among the following, तो तारीख फिरोज शाही किसके द्वारा लिखी गई है? तो जलालुद्दीन बरनी के द्वारा लिखी गई है तारीख फिरोज शाही। उसके बाद नेक्स्ट आता है in which of the following book Amir Khusro mention India's heaven on earth, तो किस बुक में मेंशन किया है? नूहे सिपार। किस बुक में? Nuh Sipar. In which of the following book Amir Khusro mention a tragedy about the marriage of princess Dual Rani to the Alauddin Khilji son Khizr Khan, तो किसमें? दुआल रानी खिजर खान। तो ये किसमें था आप लोगों का? आशिक उल अनवर, आशिक उल अनवर।
Muhammad bin Tughlaq created the department of agriculture. पूछा जाता है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बनाया था उसका नाम क्या था, तो दीवाने को ही बोलते हैं। और दीवाने अर्ज कौन सा था वो मैंने आप लोगों को बता चुका है, दीवाने अर्ज भी बताया है मैंने आप लोगों को ऊपर बताया, दीवाने अर्ज। ये सारे डिपार्टमेंट आप लोगों से पूछे जाते हैं। The silver coin introduce by the Muhammad bin Tughlaq, तो क्या बोलते थे उसको? अदल बोलते थे, A D L, Adl. Who among the following sultan was also called the man of ideas, किसको बोलते थे? मोहम्मद बिन तुगलक को बोलते हैं। चार डिसीजन लिए थे, चारों के चारों फेल हुए थे, आप लोगों को बता चुका हूँ। सबसे अगर पूछे सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा, सबसे ज़्यादा एजुकेटेड कौन सा रूलर था दिल्ली सल्तनत में, तो भी आप लोगों का उत्तर हो जाएगा Muhammad bin Tughlaq. Who among the following sultan had remove Ashoka pillar from its original place, तो किसने हटा दिया था इसको? फिरोज शाह तुगलक ने हटाया था जहाँ इसकी ओरिजिनल लोकेशन से। Who had repair the Qutub Minar, हम लोग ऊपर देख चुके हैं अर्थक्वेक की वजह से डैमेज हो गई थी, तो फिरोज शाह तुगलक ने इसको रिपेयर किया था। Which was the irrigation tax, तो ये irrigation tax introduce by the Firoz Shah Tughlaq, तो ये कौन था? हक ए शर्ब। कौन सा था? हक ए शर्ब। Which of the following sultan founded the cities Fatehabad and Jaunpur, तो किसके द्वारा? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इनको फाउंड किया गया था, Fatehabad and Jaunpur. Which of the following fort was attacked by five times by Sikandar Lodi but fail to capture, तो ये कौन सा फोर्ट था जिसको सिकंदर लोधी ने पांच बार अटैक किया था? Gwalior fort. Who was the Delhi Sultanate last ruler, देख चुके हैं इब्राहिम लोदी थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है इब्ने बतूता, हम लोग देख चुके हैं मोहम्मद बिन तुगलक, 1333 का टाइम पीरियड था। Vijayanagar empire was founded during the reign of, तो किसके टाइम पर पे? या आप लोगों की मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड पर विजयनगर एम्पायर और बैटल ऑफ तालीकोटा से उसका डिक्लाइन हो गया था। Who called as the Barid during the, तो बरीद क्या हुआ करते थे? ये आप लोगों के जासूस वगैरह को बोलते थे बरीद दिल्ली सल्तनत में। Alai Darwaza is gateway of which of the following monument, तो अलाई दरवाज़ा किसका गेटवे? तो कुतुब मीनार का गेटवे है, पांच मंजिल है। पहली पहली मंजिल की जो स्टार्ट किसके द्वारा? कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। उसके बाद थोड़ा सा उसको कंप्लीट किसने किया था? चार कंप्लीट, तो इल्तुतमिश के द्वारा। पांचवी मंजिल किसके द्वारा बनवाई गई थी? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। और किसकी याद में? बख्तियार काकी। इतने फैक्ट आप लोग कुतुब मीनार के बारे में याद रखिएगा, मैं आप लोगों को साथ साथ रिवाइज भी करवाता चल रहा हूँ। Among the following sultan establish the city in Delhi name as the Firoz Shah Kotla, तो किसके नाम पर? फिरोज शाह तुगलक के। Ghazi Malik was founder of which of the dynasty, Tughlaq dynasty के फाउंडर कौन थे? Ghazi Malik. Which of the following sultan built the Guzri Mahal in Hisar, तो गुजरी महल किसके द्वारा बनवाया गया था? तो ये बनवाया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। Which of the following state of India was rule by the Ahom dynasty, तो जो अहोम डायनेस्टी थे इन्होंने कौन से स्टेट पर रूल किया है? तो इन्होंने रूल किया असम। मोस्ट इंपोर्टेंट है, Ahom dynasty is rule on Assam during the Sultanate era. Who was the first sultan to include the Brahmin in Jizya tax, तो पहले क्या हुआ करता था, जो ब्राह्मण हुआ करते थे जजिया से इनको फ्री था, ये लोग नहीं देते थे, तो इनको वापस से जजिया भी देना पड़ा ब्राह्मणों को, तो किसने? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। जजिया एक टैक्स था, ये नॉन मुस्लिम के द्वारा पेड किया जाता था। Who was the only sultan of India had been killed in the battle? तो एक एकमात्र सुल्तान जो बैटल में मारे गए थे, डेड हो गए थे, ये कौन थे? इब्राहिम लोदी। 1526 की वॉर थी, बैटल ऑफ पानीपत थी। Which of the following ruler use to write the poem under the surname of Gulrukhi? तो गुलरुखी सरनेम से कौन से रूलर पोएम्स लिखते थे? तो ये तो कौन थे? Sikandar Lodi. Most important Sikandar Lodi. Which of the ruler introduce the Gaz e Sikandari to measure the land? तो लैंड को मेजर करने के लिए गज ए सिकंदरी किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो ये भी सिकंदर लोदी ने इंट्रोड्यूस किया था। What is the original name of the Sikandar Lodi? तो निजाम खान। मोस्ट इंपोर्टेंट है, ओरिजिनल नेम आप लोगों से पूछे जाते हैं, निजाम खान इसका ओरिजिनल नेम था। When did the Ibrahim Lodi become the sultan? तो ये 1517 में इब्राहिम लोदी सुल्तान बनते हैं। यहाँ से हम लोग लोदी डायनेस्टी को कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ से आप लोग लोदी डायनेस्टी पढ़ लीजिएगा। बहलोल लोदी कौन था? इसके फाउंडर थे। बहलोल लोदी के बारे में आप लोग को याद रखना, ये कब किंग बने? तो 1451 में after the Sayyid dynasty. He was the first Afghani king. तो आप लोगों से पूछा जाता है कि दिल्ली सल्तनत पर पहली अफगानी डायनेस्टी कौन सी थी, तो भी आप लोगों का हो जाएगा जो आप लोग की लोदी डायनेस्टी। तो ये पहले अफगानी किंग थे। He introduce the new copper coin called the Bahloli coin. तो बहलोली कॉइन किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? बहलोल लोदी के द्वारा ही इंट्रोड्यूस किया गया था। He connected the Gwalior, Santhal and Saket. उसके बाद याद रखना है इन्होंने दिल्ली पर कब से कब तक रूल किया? चौदह सौ नवासी तक। चौदह सौ इक्यावन से लेकर के चौदह सौ नवासी तक किसने रूल किया? बहलोल लोदी ने। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं इनके बेटे Sikandar Lodi. He was the son of Bahlol Lodi, was connected Bihar and western Bengal. He founded the city of Agra 1504 में। His moved capital from Delhi to Agra. अब तक कैपिटल आप लोगों की दिल्ली ही चली आ रही थी। सबसे पहले स्टार्टिंग में कुतुबुद्दीन ऐबक के टाइम पर आप लोगों की कैपिटल लाहौर हुआ करती थी। फिर उसके बाद कैपिटल को शिफ्ट किया जाता है इल्तुतमिश के द्वारा दिल्ली में शिफ्ट किया जाता है। अब उसके बाद जो आप लोगों की कंप्लीट डायनेस्टी चलती है फिर दिल्ली रहती है। फिर उसके बाद लास्ट में आप लोगों की कैपिटल चेंज की जाती है, कब आके जो आप लोगों की लोदी डायनेस्टी में। लोदी डायनेस्टी में भी किसने जो आगरा शहर को बसाता है, कौन बसाता है? सिकंदर लोदी बसाता है। तो फिर ये आप लोगों की कैपिटल शिफ्ट करता है आगरा। तो 1504 में आगरा शहर फाउंड किया जाता है, 1505 में ये कैपिटल शिफ्ट की जाती है। उसके बाद आता है गज सिकंदरी, ऊपर देख चुके हैं, ये भी याद रख लीजिए, बत्तीस thirty two digit for measuring the cultivated field. तो कितनी यूनिट थी? बत्तीस डिजिट भी पूछा जाता है, कितनी डिजिट थी? बत्तीस, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद लास्ट देख लेते हैं, he was the ruler of the Lodi was Delhi Sultanate rule 1517 से लेकर के 1526 तक इब्राहिम लोदी रूल करते हैं। He was the son of the, ये मैंने बता दिया, उसके बेटे थे। उसके बाद कब मारे गए थे? पानीपत की फर्स्ट बैटल में। और Khizr Khan was the founder of Sayyid dynasty, ये हम लोग ऊपर देख चुके हैं, बहुत बार मैं आप लोगों को रिवाइज भी याद भी करवा चुका हूँ। तो यहाँ आप लोगों की दिल्ली सल्तनत खत्म हो जाती है। दिल्ली सल्तनत में मैंने इतने क्वेश्चन आप लोगों से करवा दिए हैं, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो आप लोग दिल्ली सल्तनत की इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, मैं अलग से इसकी कटिंग भी डाल दूंगा। तो दिल्ली सल्तनत आप लोग जरूर अच्छे से करके जाना, हर एक एग्जाम में यही क्वेश्चन रिपीट होते हैं जो मैंने आप लोगों से करवा दिए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट पीरियड आता है हमारा मुगल काल। जो मुगल पीरियड है ये मैंने बता दिया, 1500 जो आप लोग की बैटल होती है, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, वहाँ पर इब्राहिम लोदी डेथ हो जाता है। फिर एक नई नई एरा स्टार्ट हो जाता है जिसको बोलते हैं मुगल पीरियड। तो इस वीडियो में हम लोग करेंगे मुगल पीरियड, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने दिल्ली सल्तनत के सारे वन लाइनर करवा दिए हैं, अब मैं आप लोगों को मुगल पीरियड के वन लाइनर करवा दूंगा। जितने भी वन लाइनर करवाऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट रिपीटेड, सारे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। सिर्फ आप लोगों को यही क्वेश्चन पढ़कर जाने अपने एग्जाम में, अलग से कटिंग आप लोग इस वीडियो की मिल जाएगी, 10 से 15 मिनट में हम लोग इसे भी कवर कर लेंगे। तो अब लोग स्टार्ट करते हैं मुगल पीरियड। तो चलिए मुगल एम्पायर देख लेते हैं। इसकी ट्रिक मैंने आप लोगों को बता रखी है, क्या ट्रिक है इसकी ट्रिक मैंने आप लोगों को बताई थी, भज सब मोस्ट इंपोर्टेंट है ये ट्रिक, आप लोग याद रखना। आप लोगों से ऑर्डर में पूछे गए थे कि किस ऑर्डर में कौन था, तो सबसे पहले इसके जो ट्रिक है उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। बी से बनता बाबर, तो बाबर आप लोगों के फर्स्ट थे, बाबर फर्स्ट थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का एच से बनता है आप लोगों के हुमायूं सेकंड थे। थर्ड नंबर पर आता है आप लोगों का ए, ए फोर अकबर था। फिर आता है आप लोगों का जे, तो जे फोर आप लोगों का जहांगीर था। और एस फोर आता है आप लोगों का शाहजहाँ था। शाहजहाँ के बाद ए फोर क्या होता है आप लोगों का औरंगजेब था। औरंगजेब का ओरिजिनल नेम भी पूछा जाता है, आलमगीर था। क्या नाम था ओरिजिनल नेम? आलमगीर था। उसके बाद लास्ट आप लोगों को याद रखना बहादुर शाह प्रथम, तो ये लास्ट रूलर थे। तो ये आप लोग इस ट्रिक से याद रखिएगा, इनके ऑर्डर आप लोगों से एफसीआई में पूछे गए थे, आगे भी पूछे जाएंगे, इस ट्रिक को रट लीजिएगा, भज सब। तो ये सारे के सारे रूलर थे आप लोगों के बाबर वाले, जो आप लोगों की मुगल एम्पायर था। तो अब हमने इनके बारे में एक एक करके सारे के सारे फैक्ट देखेंगे वन लाइनर की फॉर्म में। Where did the Babur die, तो बाबर कहाँ पर डाई हुआ था? तो ये आगरा में डाई हुआ था, वहीं पर इनको मतलब कि दफना भी दिया गया था। बाद में फिर इनको वहाँ लिया गया जहाँ से ओरिजिनली बिलोंग करते थे, अफगानिस्तान से। Who is believe to have the create the raga Miyan ki Malhar, तो ये जो राग था मियाँ की मल्हार, इसको किसने क्रिएट किया था? तो इसको तानसेन ने क्रिएट किया था, मियाँ की Malhar. Mughal presence in the Red Fort was cease with the fall of Bahadur Shah Zafar. Bahadur Shah Zafar के बाद जो मुगल की प्रेजेंस थी कहाँ पर, दिल्ली रेड, दिल्ली के रेड फोर्ट में, वो एकदम खत्म हो जाती है, लास्ट मतलब सीज हो जाती है। The famous Kohinoor diamond was produce from one of the mine, तो जो कोहिनूर डायमंड था ये कहाँ से प्रोड्यूस किया गया था? तो ये गोलकुंडा की माइन थी। कहाँ की? गोलकुंडा की माइन से इसको प्रोड्यूस किया गया था। Who is the author of the Ain Akbari, तो आईन अकबरी के ऑथर कौन है? अबुल फजल। मोस्ट इंपोर्टेंट है Abul Fazl. Bahadur Shah was the last Mughal ruler, तो लास्ट कौन थे? Bahadur Shah was the last ruler. Who was illiterate, ये भी पूछा जाता है कि इलिटरेट कौन थे, अनपढ़ कौन थे? तो इलिटरेट अकबर थे। The first Indian Hindi scholar of the Mughal period was कौन था? अब्दुल रहीम। मोस्ट इंपोर्टेंट है Abdur Rahim. Who was defeated by Babur in the first battle of Panipat, तो किसको डिफीट किया था? 1526 की बैटल थी, 21 अप्रैल 1526 की बैटल थी, बैटल ऑफ पानीपत थी प्रथम, first battle of Panipat. Mughal painting flourish during the reign of, किसके टाइम पर जो मुगलों की जो पेंटिंग हुआ करती फ्लरिश हो रही थी? तो जहांगीर के टाइम पर। किसके? जहांगीर के टाइम पर। Revenue system during Akbar reign was the hand of, तो जो रेवेन्यू सिस्टम था वो किसके हाथ में होता था, उसको किसको कौन देख रेख करता? तो टोडरमल। ये रेवेन्यू मिनिस्टर थे टोडरमल, मोस्ट इंपोर्टेंट है टोडरमल, याद रखिएगा टोडरमल क्या थे? ये रेवेन्यू मिनिस्टर थे।
उसके बाद नेक्स्ट आता है which Mughal painter according to the Abul Fazl was excellent in drawing of the feature. तो कौन से थे? बसावन। मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये एक पेंटर थे Basawan. Dara Shikoh finally lost the war of succession to Aurangzeb in the battle of Samugarh. कब लड़ी गई थी? अट्ठावन में। कब? सत्रह सौ अट्ठावन में लड़ी गई। कब लड़ी गई थी आप लोग की बैटल ऑफ सामूगढ़ लड़ी गई थी आप लोग की सोलह सौ अट्ठावन। कब में? सोलह सौ अट्ठावन। उसके बाद नेक्स्ट आता है the Moti Masjid. The Moti Masjid in Agra. एक मोती मस्जिद आप लोगों की दिल्ली के रेड फोर्ट में भी है, वो पूछे तो वो औरंगजेब के द्वारा बनवाई गई थी। और जो मोती मस्जिद आगरा वाली है वो पूछे किसके द्वारा बनवाई गई थी, तो वो शाहजहाँ। और शाहजहाँ का ओरिजिनल नेम क्या था? खुर्रम। ये भी आप लोग याद रखिएगा, शाहजहाँ का ओरिजिनल नेम क्या था? Khurram. Tulsidas compose Ramcharitmanas in the reign of किसके टाइम पीरियड के टाइम पर? अकबर के टाइम पीरियड के पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है at the time when Nadir Shah attack Delhi. जब नादिर शाह ने दिल्ली को अटैक किया था तो उस समय मुगल एम्पायर कौन थे? तो मोहम्मद शाह थे। अगर आप लोगों से ईयर पूछा जाए तो seventy one seven three nine, सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने अटैक किया था दिल्ली पर। अगर आप लोगों से पूछा जाए तैमूर ने कब अटैक किया था, ये हम लोग लास्ट वीडियो में देख चुके हैं, तो तेरह सौ अट्ठानवे में, तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर का अटैक होता है और मोहम्मद शाह के टाइम पर पे नादिर शाह का अटैक होता है दिल्ली पर। Mughal dynasty was the Bahadur Shah Zafar as a Lodi dynasty was to, ये कौन था? इब्राहिम लोदी। कौन? इब्राहिम लोदी। मोस्ट इंपोर्टेंट है इब्राहिम लोदी। अच्छा, ये आप लोगों को मैच करना है, ये लास्ट, लास्ट किंग से मैच करना था कि उसका लास्ट किंग कौन था, लोदी का लास्ट किंग तो कौन था। उसके बाद नेक्स्ट आता है बैटल ऑफ खानवा। तो बैटल ऑफ खानवा पंद्रह सौ सत्ताईस में लड़ी गई थी। तो ये किस किस के बीच लड़ी गई थी? बाबर एंड राणा सांगा के बीच में लड़ी गई थी battle of Khanwa. Most important है। अब मैं आप लोगों को बाबर की सारी बैटल बता देता हूँ। बाबर ने चार बैटल लड़ी है। एक तो पंद्रह सौ छब्बीस में लड़ी थी, उसके बाद एक बैटल लड़ी थी पंद्रह सौ सत्ताईस में लड़ी थी, उसके बाद एक बैटल लड़ी थी पंद्रह सौ अट्ठाईस में, उसके बाद एक बैटल लड़ी थी पंद्रह सौ उनतीस में। तो ये चार बैटल बाबर के द्वारा लड़ी गई थी और चारों की चारों बैटल बाबा ने, बाबर ने जीती थी। तो कौन कौन सी थी? एक तो आप लोगों की होती है फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन। जो first of battle of Tarain है, फर्स्ट ऑफ बैटल ऑफ कौन सी? Panipat. First of battle of Panipat ये किसके द्वारा जीती गई थी? बाबर के द्वारा जीती गई थी। पंद्रह सौ छब्बीस में ये लड़ी गई थी और इब्राहिम लोदी को डिफीट कर दिया था। उसके बाद नेक्स्ट बैटल आती है इनकी बैटल ऑफ खानवा। तो बैटल ऑफ खानवा कब लड़ी गई थी? पंद्रह सौ सत्ताईस में लड़ी गई थी, राणा सांगा वर्सेस बाबर। यहाँ पर कौन था? राणा सांगा था। यहाँ पर कौन था? इब्राहिम लोदी वर्सेस बाबर। तो यहाँ भी बाबर जीता था, यहाँ राणा सांगा हार गया था तो यहाँ पर भी बाबर जीता था। फिर जो पंद्रह सौ अट्ठाईस वाली बैटल थी ये थी आप लोगों की battle of Chanderi. Battle of Chanderi कौन सी बैटल थी? बैटल ऑफ चंदेरी। और किस किस के बीच में लड़ी गई थी? मेदिनी रॉय। कौन था यहाँ पर? Medini Roy and Babur. Medini Roy and Babur था। तो यहाँ पर मेदिनी रॉय को हराया था बाबर ने, यहाँ पर राणा सांगा को हराया था बाबर ने, और यहाँ पर इब्राहिम लोदी को हराया था किसने? बाबर ने। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। मैंने सॉरी से यहाँ से आप लोगों को तराइन बोल दिया था, ये तो आप लोगों को पता ही है बैटल ऑफ तराइन कब लड़ी गई थी, ग्यारह सौ इक्यानवे में। वहाँ पर पृथ्वीराज चौहान ने किसको हराया था?
पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को हराया था फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन में। उसके बाद लास्ट बैटल थी आप लोगों की पंद्रह सौ उनतीस वाली, ये बैटल थी battle of Ghaghara, battle of Ghaghara थी। कौन सी? बैटल ऑफ घाघरा थी। और इस बैटल में बाबर ने किसको हराया था? अफगानों को। किसको हराया था? अफगानों, अफगानों को हराया था किसने? बाबर ने। तो ये चारों बैटल बाबा के द्वारा, बाबर के द्वारा लड़ी गई थी। किसकी? उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का हु बिल्ड द इबादत खाना एट फतेहपुर। तो किसके ने बनाया था? ये अकबर ने बनाया था। 1556 से लेकर के 1605 तक अकबर ने रूल किया था। 1582 में इन्होंने एक स्टार्ट किया था दीन ए इलाही। तो दीन ए इलाही किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? अकबर के, 1582 में। वे what, what were the Ahadis of Akbar time. तो ये क्या हुआ करते थे? जो फुट सोल्जर हुआ करते थे उनको बोलते थे अहदीस। In the Mughal administration Madad e Maas indicate, तो ये क्या इंडिकेट करता था? Revenue free land given to the learned person, उसी को बोलते थे मदद ए मास। मोस्ट इंपोर्टेंट है मदद ए मास। Akbar merge Bengal and Bihar in किस, किस टाइम पर पे? 1576 में। इसी टाइम पर बैटल ऑफ कौन सी लड़ी गई थी 1576 में? आप लोग मुझे कमेंट करके बताना 1576 में कौन सी बैटल लड़ी गई थी। Itmaduddaula a tomb at Agra was built by, तो नूरजहाँ के द्वारा बनवाया गया था एतमादुद्दौला का tomb. The original name of the Mumtaz Mahal, तो मुमताज महल का ओरिजिनल नेम क्या था? तो अर्जुमंद बानो बेगम इसका ओरिजिनल नेम था मुमताज महल का, जिसको मेहरू निशा भी बोलते थे। उसके बाद नेक्स्ट मेहरू निशा एक अलग है, मेहरू निशा आप लोगों की अलग है, मेहरू निशा। उसके बाद नेक्स्ट आता है the first English person who visited the court of Akbar, तो ये कौन थे? रोल्फ फिश थे, जो अकबर के टाइम पीरियड पर फर्स्ट इंग्लिश पर्सन थे जो विजिट किए थे। Who was called the Zinda Pir, तो किसको बोलते हैं? औरंगजेब को बोलते हैं। आलमगीर किसका नाम था? औरंगजेब का नाम था। जिंदा पीर हो गया। इसने म्यूजिक पर बैन लगा दिया था, म्यूजिक पर बैन लगा दिया था। जो कॉइन पर जो कलमा लिखा जाता था ना कॉइन पे, तो उस कलमा को भी बैन कर दिया था किसने? औरंगजेब ने। इसी की वाइफ का जो मकबरा है उसी को बोलते हैं किसका? बीबी का मकबरा, जो कहाँ पर? औरंगाबाद, कहाँ पर? महाराष्ट्र में। तो बीबी का मकबरा, म्यूजिक पर बैन, कलमा पर बैन और जिंदा पीर, इतने फैक्ट। और यहाँ पर याद रखना सबसे ज़्यादा जो आप लोग के हिंदू सेनापति, जो हिंदू थे ना, जो इनकी जो सेना हुआ करती थी उसमें हिंदू सबसे ज़्यादा थे, ये भी आप लोग याद रख लेना। परमानेंट आर्मी मैंने आप लोगों को बताया था अलाउद्दीन खिलजी, परमानेंट आर्मी किसके पास थी? अलाउद्दीन खिलजी के पास थी। Which building built by the Akbar was design on the principle of Buddhist Vihara, तो वो, वो क्या थी? पंचमहल। कौन सी बिल्डिंग? पंचमहल। जजिया वाज री इम्पोज, जजिया को फिर से री इम्पोज किया था किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। हटा दिया किसने था? अकबर ने। कब? 1564। Where is the tomb of the Sher Shah Suri, तो शेरशाह सूरी का टोम्ब कहाँ पर मिलेगा आप लोगों को? सासाराम। और सासाराम कहाँ पड़ता है? बिहार में। The first matrimonial alliance with the Rajputa was establish by Akbar with the house of किसके साथ? तो कछवाहा के साथ। किसके साथ? Kachwaha. The Upanishad were translated into Persian by the Dara Shikoh, तो किस टाइटल से? तो सिर ए अकबर, यानी कि अपने दादा के नाम से।
The Mughal emperor who appointed the maximum number of Hindu officer were Aurangzeb. तो ये मैंने आप लोगों को अभी ऊपर बताया भी है किसके टाइम पर, Aurangzeb. The ruler of Mewar who defeated in the battle of Khanwa by Babur, तो वो कौन थे? राणा सांगा थे। यहीं पर कौन सा वो स्लोगन दिया था? जिहाद। तो जिहाद का टाइम पर भी किसने? Rana Sanga, battle of Khanwa 1527। Who was the daughter of the emperor Aurangzeb की डॉटर क्या थी? तो जैबुन निशा थी, इनकी डॉटर थी Zaibun Nisa, most important. The Mughal emperor who prohibited the use of तंबाकू कौन था? औरंगजेब था। ये कौन? औरंगजेब। जहांगीर भी था, जहांगीर ने भी बैन लगाया था। Who wrote the Akbarnama, तो अकबरनामा किसके द्वारा लिखी गई थी? अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। During the Mughal ruler the copper coin क्या बोलते थे? कॉपर कॉइन को दाम बोलते थे, और जो दिल्ली सल्तनत में कॉपर कॉइन था उसको बोलते थे जीतल या जीतल, और यहाँ पर मुगल एम्पायर में दाम। Which district was known as the during the Mughal, तो डिस्ट्रिक्ट को क्या बोलते थे? तो सरकार बोलते थे। किसके टाइम पीरियड पर पे? मुगल एम्पायर में। The historian Abu Fazl was killed by the Bir Singh Bundela के द्वारा अबुल फजल की डेथ की गई थी। और अबुल फजल ने क्या लिखी थी? Akbarnama. Which historical monument in Delhi is a synthesis of Persian and Indian style of architecture, जो मिक्स है, मोस्ट इंपोर्टेंट है हुमायूं's टॉम। किसका? Humayun's tomb. Who was the Mughal emperor to have the lifted the jizya, तो जजिया किसने लिफ्ट किया था? अकबर ने। इंट्रोड्यूस वापस से किसने किया था? औरंगजेब ने। कबूलियत एंड पट्टा, ये दो, दो टाइप की वो थी कबूलियत एंड पट्टा, तो ये किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी? शेर शाह के द्वारा स्टार्ट की गई थी कबूलियत एंड पट्टा। इसका टॉम कहाँ से है? सासाराम। और सासाराम कहाँ से है? Bihar. Who wrote the Humayun Nama, तो गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी Humayun Nama. At what age Babur succeeded to the throne of Farzana, तो फरजाना की जो वो था आप लोगों का रेन था, थ्रोन था, उस पर किस एज में बैठा था ये? ये आप लोगों का लगभग लगभग ट्वेल्व ईयर था और चौदह सौ चौरानवे में बैठा था। कब? Fourteen zero ninety four, fourteen ninety four. Who sent the ambassador to Babur and invited him to displace Ibrahim Lodi in India, किसने बाबर को इनवाइट किया था इंडिया पर अटैक करने के लिए और हटाने के लिए कि इब्राहिम लोदी अच्छा रूलर नहीं है, उसको हटाओ और खुद आकर के रूल करो। तो बाबर को इनवाइट किया गया था दौलत खान लोदी सेंट his Dilawar Khan. ये जो दौलत खान लोदी था ना, ये इब्राहिम लोदी का चाचा था। चाचा चाचा ने ही अटैक करवाया था, बोला था, इनवाइट किया था बाबर को कि आओ दिल्ली पर अटैक करिए। उसके बाद probably a messenger from Rana Sanga, Rana Sanga ने भी बोला था कि आओ दिल्ली पर अटैक करिए। जब बाबर को पता चला कि जब इतने इनविटेशन आ रहे हैं कि अटैक करो अटैक करो, फिर उसी के बाद वो अटैक करता है किस पर? दिल्ली, दिल्ली सल्तनत पर 1526 में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में। और फिर वहाँ पर हरा देता, पहले हरा देता इब्राहिम लोदी को, उसके बाद इस राणा सांगा को भी हरा देता था, तो इन दोनों को हराता है।
When was the first battle of Panipat, ऊपर कंप्लीटली देख चुके हैं फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। उसके बाद नेक्स्ट आता है which given which gun device was use by the Babur in the first, तो कौन सी डिवाइस यूज की थी? तो ओटोमनी रूमनी डिवाइस, ओटोमन रूमी डिवाइस यूज की गई थी बाबर के द्वारा फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 21 अप्रैल 1526 बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। During which battle did Babur declare jihad, तो जिहाद किस में डिक्लेयर किया गया था? Assume the title of Ghazni, तो गजनी का टाइटल अज्यूम किया था, जिहाद को डिक्लेयर किया था। तो किस बैटल में डिक्लेयर किया था? बैटल ऑफ खानवा। किसके बीच लड़ी गई थी? बाबर एंड राणा सांगा। जीता कौन था? बाबर था। ईयर क्या था? 1527 था। Babur enjoy the prestige prestige of being a descendant of which two famous Asian warrior. ये मतलब कि बाबर इसे, इसके एंशियंट कौन थे ये पूछा, तो Genghis Khan on mother side और तैमूर ऑन फादर साइड। तैमूर का अटैक कब हुआ था? तेरह सौ अट्ठानवे में। किसके टाइम पीरियड पे? नसरुद्दीन। किसके टाइम पीरियड पर? नसरुद्दीन तैमूर। उसके बाद आता है Tuzuk e Baburi the autobiography of Babur was written in which language, तो चगताई तुर्क, क्योंकि बाबर एक तुर्क था तो अपनी जो ऑटोबायोग्राफी लिखेगा तो अपनी लैंग्वेज में ही लिखेगा, कोई भी अगर लिखेगा तो अपनी लैंग्वेज में लिखेगा, तो बाबर ने भी अपनी ही लैंग्वेज में लिखी थी। उसका आपको नाम भी पूछा जाता है, तुजुक ए बाबरी थी। दो रूलर ऐसे थे जिन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी खुद लिखी है, एक तो बाबर था, दूसरा जहांगीर, दूसरा जहांगीर, पहला बाबर, इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी खुद लिखी है। और किस लैंग्वेज में? टर्किश, तुर्क, क्योंकि ये तुर्क तर्क थे। When was the first attack of Babur, आप लोगों से ये भी पूछा जा सकता है क्या 1526 का अटैक बाबर का पहला अटैक था? तो बिल्कुल भी नहीं, बाबर का पहला अटैक था बाजौर पर, और कब हुआ था? 1519 में फर्स्ट अटैक था बाबर का 1519 में। Which Mughal king popularise the use of gun powder and artillery in India, तो ये किसने इसका पॉपुलराइज किया था? तो बाबर ने। बाबर का ओरिजिनल नेम पूछा जाता है तो आप लोग का उत्तर होगा जहीर उद्दीन। तो जहीर उद्दीन किसका ओरिजिनल नेम था? ये बाबर का ओरिजिनल नेम था। Who built the new city of Din Panah, तो दीन पनाह नाम की जो नई सिटी थी ये किसके द्वारा बनवाई गई थी? तो ये हुमायूं के द्वारा बनवाई गई थी। हुमायूं का भी ओरिजिनल नेम पूछा जा सकता है, तो नसीर उद्दीन मोहम्मद। तो नसीर उद्दीन मोहम्मद किसका? हुमायूं का ओरिजिनल नेम था। उसके बाद आता है which Rajput queen sent to rakhi to the Humayun, तो किस राजपूत क्वीन ने हुमायूं को राखी भेजी थी? तो ये थी रानी कर्णावती। कौन थी? रानी कर्णावती ने हुमायूं को राखी भेजी थी। Which fort was known as the gateway of eastern India, तो गेटवे ऑफ ईस्टर्न इंडिया किस फोर्ट को बोलते हैं? फोर्ट ऑफ चुनार, चुनार का किला जो वाराणसी के पास है आप लोगों का। उसके बाद आता है who commanded the region of Kabul and Kandahar during the Humayun reign, तो कौन था? हुमायूं का यंगर ब्रदर कामरान वहाँ पर रूल कर रहा था। उसके बाद आता है which Mughal monument mark a new beginning in the style of architecture in the North India with the dome made of marble and its most remarkable feature, तो ये पहला कौन था? हुमायूं का मकबरा, हुमायूं टॉम, जो कहाँ पर है? दिल्ली में है। Who become the Vakil of Mughal kingdom during the initial year of Akbar reign, तो कौन थे? बैरम खान थे। अकबर को प्रोटेक्ट करते पूछते कौन थे? बैरम खान।
नेक्स्ट आता है Bairam Khan resist the Mughal forces under which title. तो इनके पास कौन सा टाइटल था? खाने खाना। कौन सा? खाने खाना। When was the second battle of Panipat fought? तो 5 नवंबर 1556 के बीच लड़ी गई थी। अकबर एंड हेमू के बीच लड़ी गई थी। हेमू को डिफीट कर दिया गया था। अकबर की ओर से कौन थे? तो बैरम खान ही होंगे जो इनके वो थे कमांडर। और 1556 से लेकर के 1605 तक अकबर रूल करते हैं। 1582 में दीन ए इलाही स्टार्ट करते हैं। 1564 में जजिया को समाप्त करते हैं। Where did Akbar saw the sea for? Akbar ने पहली बार सी समुद्र को कब देखा था? एट कैम्बे इन गुजरात, जो गुजरात के टाइम पर देखा था जब ये गुजरात को कनेक्ट करने के लिए गए थे। Which Mughal emperor institute the new system of land revenue Dahsala. तो जो दहशाला था लैंड रेवेन्यू का सिस्टम है ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो अकबर के द्वारा। लैंड मिनिस्टर कौन थे? टोडरमल। जरूर पूछा जाएगा Todarmal. What were the name given to the cultivated land and uncultivated land during the Mughal era? तो मुगल एरा में कल्टिवेटेड लैंड को क्या बोलते थे? तो पोलाज, ये आप लोगों की कल्टिवेटेड लैंड थी। और जो फैलो लैंड थी, अनप्रोडक्टिव लैंड थी, उसको पराती बोलते थे। क्या? पराती। How many category were there in every rank mansab? तो मनसब में कितनी कैटेगरी हुआ करती थी? तीन कैटेगरी हुआ करती थी मनसब में। Even though Mansabdari system under Akbar was district in the world, perhaps it is origin can be track back to which king. तो ये किसका मतलब इसका ओरिजिन कहाँ पर था? तो चंगेज खान यानी मंगोलों से सिस्टम लिया गया था मनसबदारी। आप लोगों से पूछा जाएगा मनसबदारी जो सिस्टम था ये कहाँ से लिया गया था, कहाँ से अडॉप्ट किया गया था अकबर के द्वारा? तो कहाँ से? मंगोलों से। कहाँ से? चंगेज खान, मंगोलों से। उसके बाद नेक्स्ट आता है the territory of Mughal kingdom were divided into which category. तो कि, कितनी कैटेगरी में? तो जागीर हुआ करती थी, खालसा हुआ करती, खालिसा और इनाम। Who was the head of the revenue department under the Mughal administration? तो कौन हुआ करता था? वजीर। Head of the revenue department वजीर हुआ करता था। और जो लैंड रेवेन्यू वाला था मैंने आप लोगों को बताया था कौन? टोडरमल। हाँ, तो शेर शाह सूरी को जो शेर खां का टाइटल मिला था तो क्यों मिला था? क्योंकि इन्होंने एक शेर को किल कर दिया था, किल द टाइगर। उसके बाद नेक्स्ट आता है what was the extent of Sher Shah Suri empire. तो ये कहाँ से कहाँ तक था? तो बंगाल से लेकर के इंडस तक था। ड्यूरिंग विच कैंपेन, तो किस कैंपेन के टाइम पर शेर शाह सूरी की डेथ हुई थी? तो यह था सीज ऑफ कालिंजर। कब हुआ था? 1545 में। यहीं पर ये बहुत तर-, बुरी तरीके से वाउंड हुआ एंड उसकी डेथ हो गई थी ब्रस्टिंग ऑफ गन की वजह से। किसकी? शेर शाह सूरी की। नेक्स्ट आता है आप लोग का what was the share of the state in the, तो ये कहाँ, ये मतलब कितना शेयर हुआ करता था स्टेट का during the Sher Shah Suri reign, तो कितना हुआ करता था? तो ये 1/3 ऑफ द प्रोडक्शन हुआ करता था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं what is the tomb of the Sher Shah Suri. तो कहाँ पर है? सासाराम। और सासाराम कहाँ पड़ता है? बिहार में पड़ता है। Which Suri king restore the Grand Trunk Road, तो किस सूरी किंग ने इसको रिस्टोर किया था? तो शेर शाह सूरी, मोस्ट इंपोर्टेंट है, शेर शाह सूरी के द्वारा जेटी रोड का रिस्टोर किया गया था। Which silver coin was introduce by the Sher Shah which also by जब सब जो वही है जो मुगल यूज करते थे रुपया, उसे ही इन्होंने इंट्रोड्यूस वापस से इंट्रोड्यूस किया था किसने? शेरशाह सूरी के द्वारा रुपया। नेक्स्ट आता है the area under cultivation, the type of crop and revenue share was written on the paper in Sur administration. What was the system known as the patta system? यही था patta system. When did the Sher Shah say that for a few grain of millet I almost lost the entire empire of India? Most important है तो after the battle of the Giri Sumel. तो गिरी सुमेल के बैटल के बाद ही बोला था किसने? शेरशाह सूरी ने कि एक मुट्ठी भर बाजरे के चक्कर में मैंने अपना पूरा शासन जो है ना उसको त्याग दिया, ऑलमोस्ट लॉस्ट हार चुका था। Who originally introduce the Ryotwari? तो किसने रैयतवाड़ी को ओरिजिनली इंट्रोड्यूस किया था? तो शेरशाह सूरी के द्वारा। रो-, Rohtas fort in Pakistan was built during the rule of, तो शेरशाह सूरी के टाइम पर भी ये रोहतास फोर्ट पाकिस्तान में बनवाया गया था। Which copper currency was issued by the Sher Shah Suri? तो ये दाम थी जो कॉपर करेंसी थी, बाकी जो दिल्ली सल्तनत में थी वो जितल थी। तो ये आप हमारी जो थी आप लोगों का जो मुगल एम्पायर था कंप्लीट मैंने आप लोगों को करवा दिया है। इससे बाहर आप लोगों का मुगल एम्पायर से क्वेश्चन नहीं आएगा। आप लोग इस वीडियो को मुगल एम्पायर में अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। मैंने डिवाइड कर दिया, मुगल एम्पायर अलग करवाया आप लोगों का, दिल्ली सल्तनत अलग करवाया। तो यहाँ से हमारी जो 500 ऑलमोस्ट हाफ ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद आप लोगों का एक नेक्स्ट पार्ट बचता है 500 वाला, ये मैं आप लोगों को कल करवा दूंगा, जिसमें हम लोग ये जो 1000 वाली सीरीज है इसका एंड कर देंगे। फिर हम 1000 की सीरीज ज्योग्राफी वाली स्टार्ट कर लेंगे। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में आज ही प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से जाकर के आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों को मेरा कंटेंट पसंद आता है तो आप कंटेंट को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। और बाकी आप लोगों को जो भी आप लोगों की कोई क्वेरी हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आप लोगों को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।